Hello everyone, this is Gaurav Panchal, mathematics faculty at Resonance. जैसा कि आपको पता है कि साइंस डोमेन यानी सीयूईटी के जो पेपर वो कंप्लीट हो चुके हैं और आज इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे मैथमेटिक्स पेपर का सॉल्यूशंस आंसर की। जिन बच्चों का पेपर, अ, कैसा हुआ है मैथमेटिक्स का, जैसा कि आपको पता है कि लास्ट ईयर के, आ, कंपेयर करें, लास्ट ईयर के पेपर से हम कंपेयर करें सीयूईटी वाले से, तो इस साल जो पेपर हुआ है मैथमेटिक्स का थोड़ा डिफिकल्ट, आ, पेपर आया है क्योंकि क्वेश्चंस का लेवल बढ़ा दिया गया है। बट जैसा कि यूजीसी चेयरमैन ने बताया थे कि जो पेपर का पैटर्न होगा, जो क्वेश्चंस होंगे कंप्लीट एनसीईआरटी बेस्ड होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। ये मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा, सभी सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूं, फिजिक्स, केमिस्ट्री या इंग्लिश। इन्होंने क्वेश्चंस का लेवल हाई कर दिया है जैसा कि बच्चों का रेस्पॉन्स आया है और जो पेपर हमने देखा है। ओके, तो मैथमेटिक्स पेपर में भी ऐसा ही हुआ है, जो कंप्लीट लास्ट ईयर और उससे पहले वाले ईयर में क्वेश्चंस एनसीईआरटी से ही पूछे जा रहे थे, लेकिन इस बार क्वेश्चंस आउट ऑफ, मतलब क्वेश्चंस को थोड़ा कॉन्सेप्ट बेस्ड बना दिया गया है। यानी बच्चों को डेफिनेटली इस पेपर में टाइम लगा है, क्वेश्चंस कैलकुलेशंस पार्ट में थोड़े लेंथी बने हैं, टाइम टेकिंग वाला है। तो इन केस हम मान सकते हैं कि 60 मिनट्स यानी कि एक घंटा इसके लिए सफिशिएंट नहीं है। लेकिन क्या है, अब जो भी हो चुका है कोई बात नहीं। जिन बच्चों का अब सॉल्यूशन चेक करना है तो वन बाय वन यहां पर मैं सॉल्यूशन डिस्कस करूंगा, आप आंसर की चेक कीजिए कौन सा सवाल सही हुआ है कौन सा गलत हुआ है। आइए हम डिस्कस करते हैं। पहले ये बता दूं कि हम पेपर कोड नंबर है ना ए डिस्कस कर रहे हैं, वैसे अलग-अलग पेपर्स कोड हैं बट क्वेश्चंस ऊपर नीचे जरूर हो सकते हैं, अपने क्वेश्चंस को मैच जरूर कीजिएगा। एंड, uh, जो पेपर था वो 16 मिनट्स में सोल्व करना था, 1 आवर्स में, और बच्चों यहाँ पर 200 का था टोटल क्वेश्चंस, because mathematics में पेपर दो सेक्शन में डिवाइडेड था, सेक्शन ए और सेक्शन बी, जो बी वन बी टू में डिवाइडेड था, और सेक्शन ए जो कंपलसरी था सभी बच्चों के लिए। सभी बच्चों का मतलब मैथमेटिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स सभी बच्चों को 15 सवाल जो सेक्शन ए के अंदर थे सारे सोल्व करने थे, सभी के लिए कंपलसरी था। जो सेक्शन बी वन था वो कंप्लीटली मैथमेटिक्स वाले बच्चों के लिए था। ओके, तो आ, जैसे टोटल क्वेश्चन 15 और 35 टोटल 50 क्वेश्चंस थे, उसमें से 40 सवाल सोल्व करने थे। ठीक है, 40 सवाल कोई से भी अटेम्प्ट करने थे। जी हाँ, जरूर कुछ क्वेश्चंस जरूर इजी थे, ठीक है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस जो, आ, बेसिकली इंटीग्रल से ले लो, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से ले लो, आ, प्रोबेबिलिटी से ले लो, यहां से कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल पूछे गए हैं। ओके, तो ऑलरेडी आपने ये इंस्ट्रक्शंस रीड आउट कर लिए होंगे। मैं सिर्फ डायरेक्ट सॉल्यूशंस पर आता हूं, हम क्वेश्चंस की चर्चा करने वाले हैं। ओके, किस तरह का, देखो this is the section है मैथमेटिक्स, और फर्स्ट क्वेश्चन, पहला जो सवाल पूछा है बच्चों, ये पहला सवाल एलपीपी चैप्टर से पूछा गया है। ये easy chapter, easy easy questions है। ओके, इसको इजी कैटेगरी हम रखना चाहेंगे। तो भाई आप कई बच्चों का ये आसान सही हुआ होगा डेफिनेटली, हमने इस तरह के क्वेश्चंस करवाए हुए थे और आपको आ, ये कर भी सकते हो easily. The corner points of the feasible region determined, ये फिजिबल रीजन यहाँ दिया हुआ है और बच्चों यहाँ पर बोला है कि जो ए बी और C, if the objective function, ये objective function has its maximum value of line A B, तो ए बी पर एक्स, ए बी मतलब ये हो गया, दो पॉइंट्स है बच्चों, तो ये पॉइंट कहां रख दो, इसके अंदर रख देते हैं, ठीक है। देन रिलेशन बिटवीन ए और बी, तो बच्चों जेड मैक्सिमम हम बात करें, जेड मैक्सिमम हम निकालेंगे, ये पॉइंट इसके अंदर रख दो यहां पर, तो ये कितना हो गया एट ए, ठीक है, और सॉरी यहां पर क्या दिया हुआ है, एक जीरो दिया हुआ है, तो यहां से कितना हो गया एट बी आ गया है। जेड मैक्सिमम किस पॉइंट पर, बी पर बात करो तो ये पॉइंट उसमें पुट कर देंगे तो कितना फोर ए आ जाएगा। क्योंकि दोनों वैल्यू क्या होगी, बराबर होगी, क्योंकि एक ही लाइन ए बी सेगमेंट दोनों इक्वल होंगे, तो दोनों को इक्वल करके हम एक रिलेशन क्रिएट कर लेंगे और ये रिलेशन आ जाएगा ए इक्वल टू बी और A equal to B, this is the answer. Second answer यहाँ पर करेक्ट होगा। ओके, एलपीबी कुछ दूसरे सेट में हो सकता है ये क्वेश्चन नंबर किसी सीक्वेंस में चेंज हो रहा होगा, तो अपना मैच जरूर पढ़ लेना सवाल को, उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर कंसीडर करना है। ओके, आई होप ये क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट मूव करते हैं। देखो आप समझते चलना है, बस मैं यहाँ पर थोड़ा डायरेक्टली सोल्व करूंगा क्वेश्चंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन था सेकंड क्वेश्चन, और डेफिनेटली यह भी क्या है, एक इजी टाइप का सवाल है भाई। यहाँ पर हम इजीली यहाँ पर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, थोड़ा सा जरूर टाइम रख सकता है बच्चों को, बिकॉज यहाँ पर टी इक्वल्स टू दिया हुआ है। टी इक्वल्स टू क्या दिया हुआ है, टी इक्वल्स टू ई की पावर टू एक्स दिया है बच्चों, और y इक्वल्स टू कितना दिया हुआ है, log, <coughs> अच्छा क्वेश्चंस में या मिस्टेक्स दिया हुआ है क्या क्वेश्चंस में, log log t square, okay नहीं एक्चुअली सवाल में क्या है, मैं सवाल देख लेता हूँ यहाँ पर, हाँ या मिस्टेक दिया हुआ, ये ये नहीं होगा या गलत दिया हुआ, प्रिंटेड गलत हुआ है। क्वेश्चन जो दिया हुआ है बेटा टी स्क्वायर दिया हुआ, ये दो है। अब हमें क्या सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव, आपको क्या करना है, पैरामीट्रिक फॉर्म में फंक्शन दिया हुआ है, तो इजीली इसको क्या कर दो लॉग टी, और यहाँ पे टू एक्स आगे आ जाएगा, उसका वन हो जाएगा लॉग ई बेस टी पर, और बच्चों यहाँ पर y इक्वल्स टू दिया हुआ है तो यहाँ पर इसका कर दो one by t, okay one by t log t का x के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, हमें क्या निकालना है dx by D T, ठीक है। अच्छा log t का वन बाई टी हो गया और ये dx by dt मिल गया, और यहां से dy by dt आप निकाल लीजिए, तो ये कितना, ये तो आगे ले लो भाई, ठीक है, वन बाई टी हो गया जी इसका, है ना। ओके यहाँ टू आ रहा है तो टू कर दो यहाँ से, क्या dx बाई, अब dy by dt divide कर दो dy by dt में किससे, dx by dt से, तो यहाँ से dy by dx मिल जाएगा और dy by dx मिलेगा, अगेन उसका x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दोगे तो x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करोगे तो देखो कांस्टेंट मिलने वाला है बच्चों, t से t कैंसिल हो रहा है और दो सौ दो कैंसिल, दो फोर हो जाएगा, ठीक है, फोर टू से टू, तो फोर का डेरिवेटिव अगेन करोगे तो जीरो मिल जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, जिसका फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है वो यहाँ पर राइट है जी, क्या है, राइट है। आगे चले सेकंड सवाल, थर्ड क्वेश्चन मूव करते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्ड भी ये बेसिकली एलपीपी चैप्टर से पूछा गया, लेकिन थोड़ा सा सोचना है, कॉन्सेप्ट पूछा गया, कॉन्सेप्ट में सवाल है बच्चों ये, बिकॉज यहाँ पर जो दिया हुआ है, जो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है भाई यहाँ पर देखिए, ऑब्जेक्टिव फंक्शन किया हुआ है z a x plus b y, और किस मैक्सिमम एट पॉइंट, बच्चों इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर मैक्सिमम वैल्यू बोली है, ये तो पता है सही, ए और बी ग्रेटर देन जीरो है, कंसेप्ट यहाँ पर काम आने वाला है, और ए और बी का प्रोडक्ट कितना है 25 है, 25 दिया हुआ है। Then maximum value of the function is equal to, maximum value कैसे निकालेंगे, इन पॉइंट्स पर मैक्सिमम वैल्यू है तो ये पॉइंट यहाँ रख दो बच्चों, तो ये कितना हो गया eight a plus two b हो गया, ठीक है, ये दोनों इक्वल होगा, ये इससे कितना हो जाएगा फोर ए हो जाएगा और ये सिक्स बी हो जाएगा। यहाँ से एक रिलेशन क्रिएट कर ले तो ये फोर ए आ जाएगा, ए वालों को एक तरफ कर लो और ये ये कैंसिल हो गया तो ए इक्वल बी आया, इज दैट राइट? बिकॉज और कंडीशन क्या दी हुई है, ए और बी कितना प्रोडक्ट 25, ये प्रोडक्ट 25 होगा तो डेफिनेटली ये क्या होगा फाइव फाइव है ना, ए और बी दोनों इक्वल है, फाइव फाइव हो गया, फाइव फाइव हो गया तो मैक्सिमम वैल्यू ये दोनों वैल्यू यहाँ पुट कर दो, ये तो मैक्सिमम वैल्यू है, सोल्व कर लो भाई, यहाँ पांच रख दिया ये चालीस हो गया और यहाँ पर कितना दस हो गया तो फिफ्टी, यानी सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, फिफ्टी आ जाएगा, पचास इसका आंसर बिल्कुल। ये भी हमें एक तरह से कोई डिफिकल्ट सवाल नहीं था, लेकिन आगे जो सवाल आने वाले हैं कौन से क्वेश्चंस डिफिकल्ट है उनको मैं मेंशन जरूर करूंगा। ओके, नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन पूछते हैं। फोर्थ क्वेश्चन जो area of region bounded by the lines, अब बच्चों ये कहां से पूछा गया है, area of under the curve, ठीक है, एरिया अंडर द कर्व. तो यहां से हम दो ये लाइन दिया हुआ है, तो लाइन तो आसानी भाई ये तो कर सकते हो ना, इजी है, I hope ये भी यहां पर आप कर सकते हो। क्या इसका ग्राफ बना सकते हो? बिल्कुल, x plus two y equal और स्ट्रेट लाइन है तो आप इसका ग्राफ बनाइए, ठीक है, ये जीरो रख दिया, x का वैल्यू ट्वेल्व हो गया और ये सिक्स हो गया, तो सिक्स और ये ट्वेल्व ले लेते हैं, ये पॉइंट हो गया जी, ठीक है। हमें वहां पर कंप्लीट पूरा डिटेल सोल्व सोल्व नहीं करना, रफली सोल्व करके देख सकते हो। अब बेटा x equal x equal to, this is the x equal to, okay, और this is x equal six. In between area, इसी का बीच का एरिया पूछा गया है तो ये एरिया पूछा गया है, तो यहां से यहां तक हम क्या निकाल दे, एरिया निकाल लेते हैं। तो एरिया कैसे निकालो, बाई एक्स एक्सिस से, तो ये क्या हो गया वाई डी एक्स लिखोगे, इन बिटवीन भाई टू से सिक्स की बात हो रही है, ओके। अब बच्चों टू से सिक्स कर लिया है, वाई का वैल्यू यहां से निकालोगे तो ट्वेल्व माइनस एक्स करके और बाई टू करके इसका इंटीग्रेट कर दोगे भाई, इंटीग्रेशन कर देना, इंटीग्रेशन करोगे। अब देखो मैं थोड़ा सा हिंट दे रहा हूं, आप आगे सोल्व कर सकते हो, इस चीज को बना सकते हो। ये इंटीग्रेशन हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, वन बाई टू बाहर ले लो, ट्वेल्व एक्स ट्वेल्व एक्स हो गया और यहाँ पर x square by two, six और टू अपर लिमिट पुट करोगे तो इसका आंसर जो मिलेगा आपको मिल जाएगा सिक्सटीन स्क्वायर यूनिट। इसका बीच का एरिया कितना आ गया, सिक्सटीन स्क्वायर, सोलह स्क्वायर, ठीक है, ये ध्यान रखना है। फोर्थ इसका आंसर करेक्ट होगा। नेक्स्ट हम बढ़ रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर फाइव है जो प्रोबेबिलिटी चैप्टर से पूछा गया है। हाँ, ये थोड़ा सा देखो यहाँ पर हम किस तरह से इसको सॉल्व करेंगे, कई बच्चों का गलत भी हो, हुआ होगा, ठीक है, because a dice rolled thrice, भाई डाइस को हमने तीन बार थ्राइस किया, ठीक है, तीन बार यहाँ पर रोल किया, इज that clear. तो हमें पता है ना प्रोबेबिलिटी हम कैसे निकालते हैं, टोटल आउटकम। बच्चों टोटल आउटकम्स कितने हो गए यहाँ पर, चूंकि भाई six into six into six और ये कितना हुआ two hundred sixteen. And what is the probability of getting a number greater than four in the first and the second throw of dice and the number less than four in third throw. Easily अब फेवरेबल जो आउटकम्स आने वाले हैं बच्चों, फेवरेबल जो आउटकम्स की बात करूंगा, ओके, वो आएगा यहां से। देखो probability of getting a number greater than four in the first and second throw dice, ठीक है, तो चार से बड़े नंबर आने चाहिए फर्स्ट और सेकंड थ्रो में। तो ऐसे कौन कौन से फेवरेबल आउटकम बन सकते हैं? ओके, तीन बार हम यहाँ पर उछाला है तो बच्चों हम मान सकते हैं पांच से ज्यादा फाइव फाइव वन ले सकते हैं, फाइव फाइव टू ले लो आप, फाइव फाइव थ्री ले लो, ये हो सकता है, है ना, because देखो दोनों सारी कंडीशन ट्रू होना चाहिए, ग्रेटर देन फोर फर्स्ट तो पांच पांच बड़े हैं और यहां पर लेस देन फोर तो वन टू थ्री, ये भी तो बन सकता है भाई, सिक्स सिक्स वन डालो, सिक्स सिक्स टू डालो, सिक्स सिक्स थ्री यहां पुट कर दो, ये कंडीशन पॉसिबल है। ओके, और कौन सी कंडीशन है, ये भी हो सकता है बेटा, फाइव सिक्स वन पुट करो, फाइव सिक्स टू पुट करो, फाइव सिक्स थ्री पुट करो, and also six five one put करो, सिक्स फाइव टू पुट करो, सिक्स फाइव थ्री पुट करो। तो how many, how many total outcomes, favourable outcomes, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, भाई बारह हो चुके हैं और ट्वेल्व बाई टू हंड्रेड सिक्सटीन, और ये कितना होगा भाई, अच्छा ठीक है वन एट, ठीक है वन बाई एटीन हो जाएगा भाई, वन बाई एटीन मिल जाएगा। ओके, तो फोर्थ यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा बच्चों, फोर्थ आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा। तो ये थोड़ा सा मॉडरेट टाइप के क्वेश्चंस में मैं रखना चाहूंगा क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन एनसीईआरटी बिल्कुल नहीं है, यहाँ पर थोड़ा सा सोचने को मजबूर किया होगा, ठीक है। नेक्स्ट मुझको क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आते हैं जी। सिक्स में क्या दिया हुआ है देखो, अब ये सवाल तो एनसीईआरटी वाला ही है बुक में, ओके, मेथड्स वही है, आप इजीली कर सकते थे इससे, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर आप कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, है ना। तो देखते हैं कैसे क्या आंसर आता है जी इसका। देखो पाई, अच्छा पाई बाई एक्स की power n plus one minus x लिखा हुआ है, तो इसका आंसर देखो पाई तो बाहर डाल दो, ओके। क्या बच्चों इसको ऐसे लिख सकते हैं, एक्स की power n into x minus x और डी एक्स ऐसे लिख लें, ओके। अब क्या एक्स की ये पाई है, ठीक है, और यहाँ से यदि मैं x कॉमन ले लूँ तो x की पावर n माइनस वन होगा, इज दैट क्लियर। और यहाँ से यदि इसको मल्टीप्लाई, इसको इस तरह के सवाल किए हुए हैं, ओके, इस तरह के क्वेश्चंस बनाए हुए हैं हमने, भाई x की पावर n माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो ये x की पावर n ही बन जाएगा और x की पावर n माइनस वन, ये देखो ये वन है तो x की पावर n माइनस वन से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर रहे हैं ऊपर नीचे, तो x की पावर n माइनस वन और यहाँ से क्या बन जाएगा, वो एड हो जाएगा क्योंकि x की पावर वन और x की पावर n माइनस वन, ठीक है, बेस इक्वल है, पावर एड हो जाएगी बच्चों, तो x की पावर n बन जाएगा। और इस तरह का सवाल आपको समझ में आ गया होगा। तो आप यहाँ पर लेट, अब x की पावर n को t कंसिडर करोगे, n और x की power n minus one d x बन जाएगा जी, n को उधर भगा दोगे तो यहाँ से n को उधर भगा देंगे तो कंप्लीटली पाई n बाहर आ जाएगा, ओके। और बच्चों ये ऊपर तो यहाँ से कितना हो गया, dt हो गया, ओके, और ये कितना हो गया t, और इसको t minus one, okay. Partial fraction break कर लोगे और इसका पार्शियल फ्रैक्शन क्या होता है जी, पाई बाई एन, और इसको हम लिख लेंगे वन बाई टी और टी, टी माइनस वही a upon t plus b upon t minus one करोगे तो डेफिनेटली यहाँ से minus one by t plus one t minus one है ना बच्चों, ये मिलेगा। और इसको डी टी के रेस्पेक्ट में आप क्या कर दो, इंटीग्रेट कर दो, ओके, यहाँ तक। और ये माइनस वन बाई टी तो माइनस ये एल एन टी हो जाएगा और L N t minus one, t की जगह वापस रखोगे तो फर्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाएगा। सिक्स का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, ओके। प्रॉपर्टी यूज हो रही है लॉगरिथमिक की, और क्योंकि ये हो सकता है इसमें थोड़ा टाइम लगा हो बच्चों को, कुछ क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस कुछ सवाल इस तरह से पूछे गए हैं जिनमें टाइम लगा है बच्चों को, ठीक है भाई, जो बच्चों से रेस्पॉन्स आया है उनमें टाइम लगा है मैथ्स का पेपर में। और ये हम बात कर लें जो कट ऑफ जाने वाली इस बार बहुत कम जाने वाली है as compare to last year, जो आ, पिछला साल का जो पेपर है उसके कंपेयर में कट ऑफ कम रहने वाली होगी, ओके। लेकिन हमारे सभी बच्चों का ये साथ हुआ होगा, ठीक है, क्योंकि वो इजी पेपर मान के चल रहे हैं, लेकिन लेवल यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट मूविंग क्वेश्चन नंबर सेवन पर आप बात करते हैं, ओके, यस, ये सवाल नंबर जो सात है ना, क्वेश्चन नंबर सेवन, वैसा ये ये डिफिकल्ट कैटेगरी का है ना, कई इसमें कई बच्चे उलझ गए होंगे, कई बच्चे इस सवाल में उलझ गए होंगे, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी बुक में इस तरह का कोई सवाल नहीं दिया हुआ है जो डायरेक्ट कर सको। और जिन बच्चों ने इस पर टाइम लगा दिया है उनका नुकसान जरूर हंड्रेड वन परसेंट हुआ होगा, क्योंकि इसमें करने का थोड़ा सा प्रोसेस लंबा होगा, ठीक है। ये ये आप आ, मुझे लगता है कि जो 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने थे 50 में से, उनमें से ये क्वेश्चंस तो छोड़ने लायक ही था, ठीक है, 10 क्वेश्चन तो छोड़ने थे, ठीक है, वो आपकी आ, डिपेंड करता है आपकी इंटेलिजेंसी पर, किस तरह से आपने छोड़ा, कि कितने क्वेश्चंस को आपने रिमूव किया, उनमें से ये ये सवाल मैं रखना चाहूंगा, ठीक है, इसको आपको अटेम्प्ट नहीं करना चाह। अब जो देखते हैं किस तरह से करना है, मैं थोड़ा हिंट दे देता हूं, आगे की प्रोसेस आपको इजीली समझ में आ जाएगी। क्योंकि भाई यहां पर जो दिया हुआ है ये a minus b x square upon a plus b x square का होल स्क्वायर दिया हुआ है, जीरो से वन में डिफाइन है। तो आप क्या करोगे, जो बच्चों a है ना सब्स्टिट्यूट से होगा, x की जगह आप रिप्लेस करोगे root a upon b tan theta, Root a upon b tan theta replace करो, क्योंकि यहां से हटेगा, और इसका हम यदि dx डेरिवेटिव कर दें तो रूट ए बाई बी और इसका होता है बच्चों सेक स्क्वायर और ये d theta. Is that clear? ये तो होगा। तो dx की जगह रख देंगे, ये सारी चीज रख देंगे। साथ के साथ चाहो तो आप लिमिट भी चेंज कर सकते हो। लिमिट कैसे चेंज करेंगे, यहां से थीटा की वैल्यू पता करो, तो इसको इधर मल्टीप्लाई करूंगा तो बच्चों देखो गौर से देखो क्या बनेगा, x और रूट b बाई ए बनेगा और ये टेन थीटा हो जाएगा। क्या किया, what what I am, ये देखो इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ठीक है, तो b ऊपर चल गया नीचे आ गया, टेन थीटा हो गया। और यहां से थीटा की वैल्यू कितने आ गई जी, थीटा की वैल्यू बन गई tan inverse x root b by a. Is that clear? ऐसे लिख सकते हैं। और लिमिट यहां से चेंज करना चाहे, थीटा के फॉर्म में लाकर आए तो x की जगह कितना रख दो, जीरो रख दो, तो ये जीरो हो गया। जब मैं x की जगह जीरो रख रहा हूं तो थीटा कितना आ गया बच्चों, यहाँ जीरो तो टेन इनवर्स जीरो जीरो आ गया जी। और x की जगह यदि मैं वन रख रहा हूं तो वन की जगह यहां पर थीटा कितना आ गया, tan inverse root b by a, b by a, ठीक है, वन रखा दो, तो ये लिमिट यूज कर लेंगे। तो नेक्स्ट अपन को ये सवाल जो चेंज हुआ है, देखो ये जीरो हो गया और अपर लिमिट क्या हो गया बच्चों, tan inverse root b by a, ये तो बना है ना। और यहां से आ, ए माइनस, तो ए माइनस, ये दो दो कैसे चल रहा है भाई, ए माइनस और बी, और बेटा एक्स स्क्वायर आ रहा है, एक्स स्क्वायर क्या रख सकते हैं, ये रखेंगे तो ये ए बाई बी हो जाएगा, स्क्वायर रूट हट जाएगा और क्या बन जाएगा, tan square theta divide by, और यहां से a plus B bracket के अंदर a plus b x square आ रहा है तो वापस से a बाई बी और ये टेन स्क्वायर थीटा, ओके, का होल स्क्वायर है, ये भूल मत जाना, ठीक है, भूल मत जाना, इनटू, अब बच्चों ये dx आ रहा है, dx की जगह क्या रखोगे, ये वाला, तो root a upon b sec square theta d theta, okay, it takes more time, ठीक है। तो यहां पर हम आगे बढ़े भाई, इसको हम कैसे करें, ये देखो ये b से b कैंसिल हो गया और यहां से b से b कैंसिल हो गया, राइट, तो a कॉमन ले लो ऊपर से, तो यहां से मैं a को बाहर ले लूंगा, तो one minus tan square theta बचा जी, राइट। और बेटा यहां से देखो a plus a plus b से b कैंसिल हो गया, a tan square theta whole square है, तो आपको यहां से a स्क्वायर बाहर a कॉमन लेंगे तो a स्क्वायर निकल कर आएगा, बाहर ले लो उसको, ठीक है। बाहर ऑलरेडी क्या चल रहा है, ये भी चल रहा होगा, बाहर क्या चल रहा है भाई, बिल्कुल बिल्कुल कुछ नहीं, ओके। तो यहां से देखो वन माइनस तो ये बन जाएगा one plus tan square theta का होल स्क्वायर, और ये जो कांस्टेंट है ये भी तो बाहर आ जाएगा, इसको बाहर डाल दीजिए, under root a by b और सेक स्क्वायर थीटा, ये फॉर्म्स बन रही होगी। बेटा यहां से देखो ये ए से ए कट गया और ये ए से फिर यहाँ आएगा तो ये से कट गया, तो one by under root a b बन जाएगा। और ये वाली forms one minus टेन स्क्वायर थीटा, और ये क्या हो गया, sec square theta into sec square theta, और बाहर वाला ये, बाहर वाला सेक स्क्वायर ये चल रहा है जी, ऐसे लिखो, समझो इस सवाल को। One plus tan square theta का होल स्क्वायर दिया हुआ है तो दो बार लिख लेंगे बेटा, one plus tan square theta, one plus tan square theta, और one plus tan square theta किसके इक्वल होगा, सेक स्क्वायर थीटा के, और this is sec square theta, sec square theta और इंटू, तो this is the cancel out, तो व्हाट वी हैव ओनली ये वाला पार्ट बचा है, ठीक है, ओके। अब इसको लिमिट वो चल रही है, लिमिट को बाद में पुट कर लेंगे, ठीक है, ये बाद में पुट कर लेंगे। यहां से क्या इनको साइन कॉस में चेंज कर लो जी, कर लो साइन कॉस में, तो यहां से क्या हो जाएगा वन माइनस, देखो इसको sine square upon cos square, तो cos square theta minus one हो जाएगा, नीचे क्या आ जाएगा, नीचे क्या आ जाएगा भाई, यहाँ पर one by cos square theta, cos से कॉस कट गया है तो वन माइनस कॉस, अच्छा हाँ सॉरी सॉरी, यहां से क्या बनेगा cos square theta minus sine square theta, जो कॉस टू थीटा बन जाएगा। मैं इतना सा करके दिखा देता हूं यहाँ पर ताकि आप इजीली कर सको। बेटा क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, टेल मी, और नीचे वाला वन बाई कोस स्क्वायर बनेगा जो इसके एलिमेंट से कैंसिल आउट हो जाएगा, ओनली ये बचेगा, ठीक है। और ये किसके इक्वल है, कॉस टू थीटा के, तो बच्चों इसको कॉस टू थीटा लिख लेना, ये किसके इक्वल है, कॉस टू थीटा। तो भाई इसका लेंथी कैलकुलेशन है, ठीक है, ये छोड़ने लायक सवाल था, पता नहीं क्यों जबरदस्ती इन्होंने दे दिया इस तरह के क्वेश्चंस वन घंटे एक घंटे में कैसे करेंगे। ओके, तो कॉस टू थीटा का तो हम इजीली कर सकते हैं, sine two theta by two हो जाएगा इंटीग्रल। उसके बाद आपको ये लिमिट पुट करनी है और लिमिट पुट करने के बाद इसका फोर्थ आंसर क्रिएट होगा, one upon a plus b आ जाएगा बच्चों, one plus b. Okay process अभी आपको मैं हिंट दे रहा हूं इस चीज में, आप आगे से इसको कर सकते हो, ओके, ताकि आगे बढ़ना टाइम ज्यादा वेस्ट ना हो। सवाल नंबर आठ पर चलते हैं जी, ठीक है। अब आठ क्या कहता है, the second order derivative, the second order derivative of which of the following is five की पावर एक्स। ओके, देखो क्वेश्चंस को यहाँ पर, ये क्वेश्चन जो है ना बेटा, इसमें ये इंपॉर्टेंट चीज है यार, second order derivative of which of the following is five की पावर एक्स। क्वेश्चन में लिखा हुआ है ना, कई बच्चों ने कंफ्यूज हो गए होंगे इसमें पूछा क्या जा रहा है, क्या निकाल रहे हैं। This is not the asking that five की पावर एक्स का सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव नहीं पूछा भैया, ऐसा चारों में से ऐसा कौन, कौन सा फंक्शन है जिसका सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव फाइव की पावर एक्स मिलता है, ये पूछा गया है। सवाल को रीड आउट करना है, ये कॉन्सेप्ट सवाल है, यहाँ पर थोड़ा सा घुमा दिया इन्होंने। तो बच्चों आप जब करोगे ना, मतलब हम क्या कर लें, इसका एंटी डेरिवेटिव निकाल लें और फाइव की पावर एक्स का एंटी डेरिवेटिव निकालोगे तो क्या मिलने वाला है आपको पता है। इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होता है जी, इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, फाइव की पावर एक्स। ओके, और अच्छा एल एन ए आ जाएगा, बिल्कुल जी। अगेन इसका फिर से क्या करना है, एंटी डेरिवेटिव, तो वन बाई एल एन ए का मतलब फाइव है, यहाँ पर फाइव है लिख लो, तो बाहर आ गया एल एन फाइव है, और फिर से one by L N five है बाहर आ जाएगा, और फाइव की पावर एक्स, ठीक है, ये लिख दोगे। तो बेटा यहाँ पर दो बार आ गया तो फाइव की power x upon L N का होल स्क्वायर, मतलब यहाँ फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। और ये ऑप्शन ऐसा है जिसका यदि हम डेरिवेटिव करें, इसका डेरिवेटिव करें कितनी बार, दो बार, तो मुझे क्या मिल जाएगा, फाइव की पावर एक्स। तो फोर्थ आंसर यहाँ पर राइट है। इसमें कई बच्चों का गलत हुआ होगा, पढ़ने की वजह से गलत हुआ होगा, क्वेश्चन में जो लाइन लिखा हुआ है, जो पूछा गया है उसकी वजह से गलत हो सकता है। ओके, कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। सवाल नंबर नाइन की बात करें तो नाइन्थ वाला जरा गौर से देखो, बहुत आसान सवाल है, ऑर्डर डिग्री वाले सवाल से रिलेटेड है। भाई आपसे इस क्वेश्चन में ओनली आपसे पूछा गया है डिग्री, तो can you tell the degree, what is the degree of this function, this differential equation. तो हमें पता है ये थ्री बाई टू आ रहा है, तो इसको हटाएंगे तब जाकर पता लग जाएगा, और स्क्वायर रूट यहाँ कर देंगे स्क्वायरिंग, तो ये होल स्क्वायर लग जाएगा, के ये होल स्क्वायर लग जाएगा पूरे का। तो यहाँ पर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव क्या है, d two y upon d x square, और उसकी डिग्री कितना, टू, यानी कि सेकंड ऑप्शन है। तो काफी इजी सवाल था ये, तो इसमें मुझे नहीं लगता गलत हुआ होगा बच्चों का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, A and B are symmetric matrix. बच्चों भाई सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ये क्वेश्चंस बार बार करवाया हुआ है, ठीक है, एनसीईआरटी बेस्ड है, ड्यूरिंग the class हमने डिस्कस भी किया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर ए और बी सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है और ये प्रॉपर्टी होती है A B minus B A. तो ये डायरेक्ट क्या होगा, स्क्यू सिमेट्रिक आता है, इसका आंसर कैसे आया जी, आप क्या करोगे भाई, ए बी बी ए इसका होल ट्रांसपोज करोगे तो इसको ऐसे लिख लोगे प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग, तो यहां से क्या आ जाएगा, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज जब ये बाहर आएगा, और यहां से ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज। ओके, तो बच्चों यहां पर बड़ा इजी सवाल हो गया। अब बी, चूंकि भाई ये दोनों जो मैट्रिक्स था, ए इक्वल ए ट्रांसपोज दिया हुआ है और B equal B transpose, because symmetric matrix से ये रूल होता है। तो बच्चों बी ट्रांसपोज और ए ट्रांसपोज को मैं बी और ए लिख सकता हूं, और ए और बी लिखा जाएगा, और माइनस कॉमन ले लो तो I can write A B minus B A, और this is the equal of A B. और यदि ये देखो ये सेम मैट्रिक्स है लेकिन ये नेगेटिव ऑफ मैट्रिक्स के बराबर है, तो डेफिनेटली ये कौन सा पार्ट हुआ, स्क्यू सिमेट्रिक। तो इसका क्या काम, कौन से टाइप का हुआ, स्क्यू सिमेट्रिक, ठीक है, इसका थर्ड ऑप्शन राइट होगा। ओके ओके नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नंबर इलेवन पर बात करें भाई। क्वेश्चन नंबर इलेवन ये भी इजी वाला है क्योंकि मैट्रिक्स और डिटरमिनेंट्स वाले चैप्टर से इजी टाइप के ही सवाल पूछे गए हैं, वहां से कोई डिफिकल्ट या कॉन्सेप्ट सवाल भी नहीं पूछा गया है, तो इनके आंसर आप तुरंत दे सकते हो। बहुत ही प्रॉपर्टी बेस्ड ही सवाल किया हुआ है। तो यहाँ देखो डिटरमिनेंट ए का वैल्यू कितना है, फोर है, और यहाँ पर डिटरमिनेंट टू ए का वैल्यू। तो बच्चों आपको पता है ना, ये टू जब बाहर आएगा तो इसका ऑर्डर लेकर आएगा भाई टू की पावर फोर, ऑर्डर कितना है फोर दिया हुआ है, और डिटरमिनेंट ऑफ ए लिख दोगे। टू की पावर फोर कितना होता है सिक्सटीन होता है जी, और ए का वैल्यू कितना फोर दिया हुआ है, सिक्सटीन फोर का कितना होता है सिक्सटी फोर होता है जी। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। बड़ा इजी यहाँ पर सवाल है। ओके, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हम बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में क्या है भाई, ये भी बहुत ईजी है। वो ऑर्डर मेरे बार बार मल्टीप्लिकेशन प्रोडक्ट, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ मैट्रिक्स इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर इसका ऑर्डर पूछ लिया गया है भाई, ऑर्डर पूछ लिया तो क्या दिक्कत है इसमें, है ना। <clears throat> ये देखो इसका ऑर्डर कितना दिया हुआ है थ्री क्रॉस टू, इसका ऑर्डर एक्स कोमा वाई है और इसका ऑर्डर यहाँ पर ये सी है, सी है, ठीक है, because matrix यूं आ रहा है बेटा, इसका थ्री टू है और जो बी मैट्रिक्स है इसका ऑर्डर एक्स इंटू वाई है जी, ठीक है, और जो सी मैट्रिक्स आया है इसका थ्री इंटू वन। आपको पता है ए इंटू बी कब डिफाइंड होंगे, आपको पता है इसमें कॉलम्स इसके बराबर होना चाहिए था, तो एक्स का वैल्यू तो टू हो गया फटाक से, और जो रिजल्ट आता है बेटा, जो फाइनल रिजल्ट आता है वो यहाँ से उठाओ और यहाँ से उठाओ, तो पीछे वाला y ये तीन तो उठाओ तो y का वैल्यू कितना हो गया वन हो गया जी, तो x इक्वल टू और y इक्वल वन, यानी सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, यानी कि सेकंड आंसर यहाँ करेक्ट है डेफिनेटली। ओके, ये तो सभी बच्चों का राइट हुआ होगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन ये एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव्स पूछा गया इंक्रीजिंग वाला। ऐसा सवाल जरूर एनसीईआरटी में दिया हुआ है, तो हम इसको ये भी आ, आसान है, यदि प्रैक्टिस अच्छी है बच्चों की तो कई बच्चों ने ये सॉल्व भी किया होगा। तो बच्चों यहाँ पर x square plus b x दिया हुआ है, this is the increasing in given interval one comma two and then the least value of b, b का मिनिमम वैल्यू पूछ लिया गया है। तो आप क्या करोगे, जो फंक्शन दिया हुआ है तो एफ डैश एक्स इसका डेरिवेटिव आप फाइंड आउट करो, तो this is a two x plus b हो गया है, और ये फंक्शन क्या है इंक्रीजिंग है, तो it should be greater than zero या इक्वल। ओके, तो बच्चों टू एक्स और यहाँ से plus b greater than equal zero दिया हुआ, तो बी का वैल्यू अपन माइनस टू एक्स लिख लें और माइनस टू एक्स लिख लें, तो ये इंटरवल जो दिया हुआ है वन से टू, ये एक्स, एक्स है ना, एक्स की वैल्यू वन से टू जा रहा है इंक्लूडिंग बोथ एंड पॉइंट्स। तो बच्चों यहाँ से हम वैल्यू रखें, यदि मिनिमम वैल्यू यहाँ पर देखो वन रखो तो टू इंटू वन तो b greater than minus two आ गया है, ठीक है। टू भी रख सकते हैं, तो p यहाँ से टू रखा तो कितना माइनस का फोर आ गया है। तो फाइनली जो लिस्ट वैल्यू बनेगी भाई, लिस्ट वैल्यू बनेगी, ये माइनस का चार हो गया, माइनस का दो हो गया, तो कंप्लीटली भाई इधर जा रहा है उधर जा रहा है, तो इसकी लिस्ट वैल्यू कितनी माइनस टू आ जाएगी, और माइनस टू यहाँ पर थर्ड ऑप्शन करेक्ट है बच्चों, तो यहाँ थर्ड ऑप्शन राइट है। वैसे आप कर सकते थे सवाल को, इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला। ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो यहाँ पर थोड़ा सा आ, लग सकता था इसमें टाइम, क्योंकि यहाँ पर जो पूछा गया है x, यदि कई बच्चों को x समझ में नहीं आया है तो उसके लिए डिफिकल्ट हो सकता था। भाई two dice are thrown simultaneously, दो डाइस के फेंका गया है और x denote the number of force, because x denote the number of force then expectation of x will be. तो बच्चों यहां से अपन निकाल सकते हैं, ओके <clears throat> भाई टोटल आउटकम कितने बन जाएंगे, टोटल आउटकम कितने हो जाएंगे, 36 हो जाएंगे। 36 बनाना आता है, 1 1 1 2 सारे सारे। अब बच्चों जो एक्सपेक्टेशन पूछा है तो रैंडम वेरिएबल क्या बता रहा है, एक्स नंबर ऑफ फोर्स का, फोर्स मतलब जिसमें 4 आ रहा हो, ठीक है। तो 4 कैसे कैसे आएगा भाई, एक्स क्या क्या वैल्यू ले सकता है, तो 0 लेगा या 1 लेगा या 2 लेगा, या तो एक बार भी 4 नहीं आए, 4 एक बार भी नहीं आए, नंबर ऑफ फोर्स की काउंटिंग की बात कर, या एक बार 4 आ जाए, या मैक्सिमम कितनी बार 4 आ सकता है, 2 बार 4 आ सकता है, तो 2 बार 4 आ जाए 2 लिख लिया। अब इसके कॉरेस्पॉन्डिंग हमें, हमें वैल्यू निकालनी है, तो जीरो, जीरो का मतलब क्या हुआ, तो ऐसे नंबर्स लेने आपको, सारे आउटकम्स लिखने थे यहाँ पर, 1 1 1 2 1 3 ऐसे कहां कहां तक, 6 6 तक। ओके, <clears throat> समझ में आया चीज, बात समझ में आ रही है इस चीज के लिए। तो इसमें मैं बता दूं आपको भाई, इसमें आपको मैं बता देता हूं कितने आउटकम्स बनने वाले होंगे। ओके, तो बच्चों जो आप लिखोगे ना इसके लिए आ जाएगा 25/36 प्रोबेबिलिटी बन जाएगी, क्योंकि 25 ऐसे होंगे जिसमें एक भी 4 नहीं आ रहा होगा। कैसे पता चला, आप यहाँ पूरे काउंटिंग लिख लोगे, 36 आउटकम्स लिख लो, उसमें से वो आउटकम्स छांटते हैं जिसमें एक बार भी 4 नहीं आ रहा, डिजिट नजर नहीं आ रही 4, तो उसमें 25 हो जाएगा। बात समझ में आ रही, इस, इस क्लियर है पॉइंट, ठीक है। अब इसका जो दूसरा होगा जिसमें आ, यह होगा इसकी प्रोबेबिलिटी डेंस, मतलब 10 ऐसे होंगे जिसमें एक बार 4 आ रहा होगा। ओके, और 10, ये 25 और 10 कितने हो गए यहाँ पर, आ, ठीक है, 30 और ये 36, ठीक है, एक और बच जाएगा, क्योंकि इन सबका सम क्या आना चाहिए, 1 भी आना चाहिए, तो सबको ऐड कर लो। तो क्योंकि 2 तो क्या होगा, एक ही आउटकम होगा 4 4 वाला, और यहाँ पर इसके फेवरेबल 1 हो गए तो 1/36, तो डेफिनेटली ये बन गया है। और इसका एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स निकालना है तो 0 इंटू ये लो जी, हो गया सवाल। ऐसे तो निकालते हैं एवरेज, ठीक है। तो बच्चों ये 0 हो गया और ये कितना हुआ 12/36 हो गया, ये ऐड कर लेंगे तो ये 1/3 मिल गया, 1/3 है, बिल्कुल सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। तो एक्सपेक्टेशन से रिलेटेड सवाल पूछा गया है। ओके, आप इसको इजीली कर सकते हो। ओके, आगे चलते हैं भाई। अब सवाल नंबर 15 किस तरह का है देखते हैं। ओके, इस तरह के यहाँ पर मैच द फॉलोइंग वाले कॉलम्स हैं, ठीक है, मैच करके आंसर देना है। वैसे ये एप्लीकेशन डेरिवेटिव इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाला मैक्सिमम मिनिमम, इस तरह का कोई फंक्शन दिया हुआ था एनसीईआरटी में भाई, आप यहाँ इजीली निकाल सकते थे। बच्चों ये दिया हुआ है two x cube minus nine x square plus twelve x minus five और एक्स बिलोंग्स टू 0 से 3 की बात हो रही है। तो भाई यहाँ पर एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू पूछा है, absolute minimum, point of maxima, point of minima. तो जब क्लोज इंटरवल दिया होता है तो एब्सोल्यूट मिनिमम हम आसानी से निकाल सकते हैं। I hope आप क्या करोगे, डायरेक्ट ये पॉइंट पुट कर सकते हो इसमें वैसे, ठीक है। आप डायरेक्ट पॉइंट मतलब 0 और 3 एंड पॉइंट्स इसमें पुट कर दो, ठीक है। जब 0 इसमें रख देंगे तो यहां से कितना हो गया एट एक्स इक्वल जीरो। बच्चों एट एक्स इक्वल जीरो पर पुट करूंगा तो इसका ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, फंक्शन की वैल्यू, ठीक है। तो कितनी आ गई, माइनस फाइव आ गई।
और eight x equal three put कर दो भाई, तीन भी है इसमें, और eight x equal three put करेंगे तो थ्री पर कितना मिल जाएगा मुझे, फोर मिल रहा है। कितना मिल रहा है भाई, थ्री पर फोर मिल जाएगा when you solve it. Okay, तो ये तो क्या होगा, एक मिनिमम वैल्यू मिल गया इसका, और ये क्या मिल गया, मैक्सिमम वैल्यू मिल गया, ठीक है। तो अब ये देखो जो मिनिमम एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू कितना है, फोर है, तो फर्स्ट तो किससे, फोर्थ से मैच हो जाएगा। ऐसे चार ऑप्शन देख लिया करो, जो तीन में चल रहा है फिर मुझे बी भी देखना पड़ेगा। एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू कितना मिल रहा है भाई, माइनस फाइव मिल रहा है, तो बी थर्ड से कनेक्ट हो रहा है, बी थर्ड से, ये नहीं है, ये गलत हो गया। इस तरह से एलिमिनेट करो, ये तो होगा ही नहीं, ठीक है। और ये थर्ड से हो रहा है, मतलब ये भी थर्ड से हो रहा है, तो अपन को थ्री और फोर्थ देखना ही पड़ेगा। सी क्या हो जाएगा, point of maximum, point of maximum three हो गया तो सी फर्स्ट से क्रिएट हो रहा है, सी फर्स्ट से क्रिएट हो रहा है, तो इसका फोर्थ आंसर करेक्ट हो गया जी बच्चों, देखो सी फर्स्ट से। तो इस तरह से मैच यहाँ पर इस तरह के सवालों में इसी तरह की टेक्निक अपना कर आप टाइम बचा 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 सकते थे, ये ध्यान रखना है। इस तरह के पूरा अपन को सोल्व करने की जरूरत नहीं होती, बस यहाँ से दो चार आइडिया मिल जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें, बड़ा आसान सवाल है भाई। हाँ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन निकाल सकते हो, रेट ऑफ चेंज ऑफ अरे सरफेस एरिया दिया हुआ है तो सरफेस एरिया ए ले लो, किसका सरफेस है, हेमिस्फीयर का टोटल वाला, थ्री पाई आर स्क्वायर लेंगे तो बेटा इसका D A by D R, R के रेस्पेक्ट में कर दो, सिक्स पाई आर हो जाएगा, ठीक है जी, ठीक है जी, ओके ओके, है ना। और सिक्स पाई आर का वैल्यू देखो ये दिया हुआ है, तो आर इक्वल्स टू इसका क्यूब रूट, यार ये कर लो, बच्चा बच्चा जानता है क्यूब रूट इसका, तो ग्यारह बटा दस आ जाएगा ना, ग्यारह बटा दस है ना, इलेवन बाई टेन, तो इलेवन बाई टेन यहाँ रख दो, इलेवन बाई टेन रख दिया जी, तो ये सिक्सटी सिक्स पाई बाई टेन हो गया है और ये सिक्स पॉइंट सिक्स पाई हो गया, ऐसा आंसर है, बस सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। आगे चलो, आसान सवाल था भाई, इस पर अपन ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। सवाल नंबर सत्रह है, एरिया, और एरिया पूछ लिया यार, ये भी आसान है भैया, इसमें टाइम नहीं लगाना। ये बड़ा सा ये दिया हुआ इसके, ये निकालो यार, ये लाइन है ना बेटा, y की जगह जीरो रख दो, x का वैल्यू कितना आ गया भाई यहाँ पर, इस तरह की लाइन बनने वाली है, तो ये तो हो गया सेवन रूट थ्री ए, जो वैल्यू यही दिया हुआ क्या इसमें, ओके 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 ओके, और ये कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा जी, ठीक है। यदि मैं x की जगह जीरो रख दूं तो y कितना आ जाएगा यहाँ पर, फोर बी आ जाएगा जी, कितना आ जाएगा, फोर बी, यही होगा, यही चाहिए, ऐसा ही होगा। तो ये एक ट्राइंगल बन रहा है, यही तो एरिया पूछा इसने, यही तो एरिया एक्स एक्सिस, ठीक है। तो half into base into लगा दो भाई, ये यहाँ पर नंबर गलत दिया हुआ क्या, आंसर क्या दिया हुआ फर्स्ट, ये गलत दिया हुआ है नंबर, पेपर में मैच कर लूँ एक बार, इसमें क्या दिया हुआ है भाई, हम्म ऑप्शंस में, सवाल में यहाँ पर कुछ मिस्टेक चल रहा है, ओरिजिनल पेपर से मैं मैच कर लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, सेवनटीन है, एक बार चेक कर लेते हैं। ओके, सेवन रूट थ्री है दिया हुआ, तो एरिया यही होगा, ओके ओके ठीक है, ओके सॉरी, हम्म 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 ये कितना पॉइंट हो जाएगा, पॉइंट मिस कर रहे हैं अपन, यहाँ हो गया तो एक्स का वैल्यू तो कितना, सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस हो जाएगा ना वही, और रूट थ्री ए चलेगा बच्चों, और यदि ये जीरो रख दिया तो वाई का तो फोर भी आएगा, तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी एट रूट थ्री, तो ये कैंसिल कर दो भाई, ये टू टाइम्स, और अट्ठाईस दुआ कितना हो भाई, फिफ्टी सिक्स हुआ, फिफ्टी सिक्स है ना, और रूट थ्री ए बी, ये ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। मतलब ट्रायंगल का एरिया निकालना है बस, यहाँ पर आपको एक्स और वाई का वैल्यू निकाल लो, कोऑर्डिनेट्स हमें पता है, एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल का area half into base into height, first option यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट मूव करें सवाल नंबर 18 पर। बेटा ये भी आसान सवाल था वैसे, प्रॉपर्टी बेस, देखो इसको ओपन कर लो यार, ये दिया हुआ एनसीईआरटी में इस तरह का सवाल है ना, इसको ओपन करना है चूंकि ए स्क्वायर किसके बराबर ए के है, और ए इसको ओपन कर लो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए माइनस, ठीक है, ये क्यूब हो जाएगा, ए क्यूब हो जाएगा, ठीक है, और माइनस थ्री ए स्क्वायर तो आई स्क्वायर तो आई हो जाएगा, और टू ए लिख दोगे, प्लस <clears throat> बी स्क्वायर तो बेटा यहाँ पर थ्री आई और यहाँ फोर ए हो जाएगा, ठीक है, स्क्वायर कर देना, राइट, और प्लस टू ए क्यूब चल रहा है। अब रूल क्या यूज करना है भाई, ए स्क्वायर इक्वल ए है तो यहाँ पर देखो ये ए क्यूब आ रहा है तो ए स्क्वायर इंटू ए लिखोगे वापस ए आ जाएगा, इसे जब सोल्व करोगे तो you will get the fourth answer, only a बचेगा कट कटा कर, कुछ नहीं भाई, एटीन आसान सवाल है, इस पर अपन ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करने वाले। मूव करते हैं, आप मैच करो अपने आंसर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल नंबर उन्नीस की बात करें, the value of integrals, yes थोड़ा सा ये थोड़ा डिफिकल्ट कैलकुलेशन वाला पार्ट है, यहाँ पर मैं बता दूं किस तरह से करना था बच्चों। भाई आपको इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देना है, किससे, e की पावर टू एक्स ये दिया हो, इसको e की पावर माइनस एक्स, e की पावर माइनस एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, लिमिट बाद में देख लेंगे। तो बच्चों ये मल्टीप्लाई होगा तो ये e की पावर एक्स हो जाएगा, माइनस माइनस e की पावर एक्स बन जाएगा, ये वन से होगा तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो e की पावर एक्स प्लस e की पावर माइनस एक्स बन जाएगा। इस तरह का सवाल एनसीईआरटी में दिया हुआ है। Now let इसका सब्सटीट्यूट दिया हुआ बच्चों, इसको आप टी मान लो और इसका क्या हो जाएगा, e की पावर एक्स माइनस e की पावर एक्स और ये डी एक्स हो गया जी, डी टी हो गया जी, ठीक है, बात समझ में आई, इज दैट क्लियर। ये वैल्यू कहाँ रिप्लेस कर दोगे तो यहाँ से फाइनली हमारे पास क्या आ गया है, डी टी बाई और ये टी माना है तो ये एल एन टी हो गया जी, और एल एन और टी मतलब ये ध्यान दो, टी का वैल्यू, टी का वैल्यू क्या है, ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स। अब लिमिट जो दी हुई है जरा गौर से देखो, यहाँ से log e, okay base e दिया हुआ है तीन पर, ठीक है, log टू बेस ई दिया हुआ है। अब बच्चों ये एक्स की तो वैल्यू है, क्या आप आसानी से सोल्व कर सकते हो, ये वैल्यू यहाँ पुट कर दो, यहाँ पुट कर दो, ठीक है, प्रॉपर्टी यूज करना है, जैसे सबसे पहले log थ्री बेस ई रख दो, ई की पावर यहाँ रखोगे इसी तीन आ जाएगा, ठीक है, यहाँ से भी रखोगे तो यहाँ से वन बाई थ्री, इसे सोल्व कर लेना, इसे प्रॉपर्टी सोल्व करोगे तो इसका आपको सेकंड ऑप्शन मिल जाएगा। बस मैंने यहाँ से तरीका बता दिया, बस थोड़ा सा ये ये तो एनसीईआरटी में दिया हुआ है इस तरह से सवाल।
नेक्स्ट सवाल नंबर 20 की बात करते हैं भाई, है ना। If A B C are the three vectors A B C, okay, ये भी एनसीईआरटी बेस्ड वाला सवाल है जी। बच्चों यहाँ पर देखो ये ए बी सी तीनों का वैल्यू जीरो दिया हुआ है और दो ये दोनों यूनिट वेक्टर्स है और मैग्नीट्यूड और सी वेक्टर टू दिया हुआ है। Then angle between the A और बी और सी, बी और सी के बीच में एंगल्स की बात कर रहा है ना, पूछा गया है तो निकाल सकते हो, बहुत बड़ा आसान है। बी और सी किया हुआ है क्लास में यार, फटाक से, वाह यार वाह, ठीक है। बी और सी, तो बच्चों इस बी और सी को इधर ही पटको, इसको हटाओ, है ना, इसको हटाओ। B vector plus C vector minus A vector लिखा, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो आपको पता है सही, ये इस तरह से लिखा जाएगा two B magnitude C magnitude, यहाँ कॉस थीटा आ जाएगा और यहाँ पर अच्छा किसके बीच में पूछा है, बी और सी, बी और सी, ठीक है, ए को उधर भगा देंगे, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। बी और अब थीटा आ गया भाई, ए का वैल्यू आपको पता है यूनिट वेक्टर्स दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, यूनिट वेक्टर, बी भी यूनिट वेक्टर्स है, लेकिन सी कितना दिया हुआ है टू, मैग्नीट्यूड कितना हमारा टू है, तो टू रख दो यहाँ पर, तो ये वन का स्क्वायर वन हो गया, ये फोर हो गया है टू, ये वन हो गया, ये कितना है टू है, ये कॉस थीटा और ये कितना वन हो गया। ओके, अब आप यहाँ से वैल्यू कॉस थीटा निकालना है, बड़ा आसान सवाल हो गया। सारी चीजों को कहाँ ट्रांसपोज कर दो, राइट हैंड साइड पर, राइट हैंड साइड पर ट्रांसपोज हो गया, कॉस थीटा मिल जाएगा, बिल्कुल जी मिल जाएगा, मिलेगा तो आपको यहाँ से 180 मिल गया, एंगल कितना जाएगा 180 पाई आ रहा होगा। ओके, तो फोर्थ आंसर करेक्ट है इसका। ये सवाल भाई इजी कैटेगरी में हम रखेंगे। ओके यस, ट्वेंटी फर्स्ट की बात करें, मैच the column following वाला फिर से पूछ लिया गया है, बड़ा आसान। देखो हाँ ये भी एक थोड़ा डिफिकल्ट टाइप का सवाल हो गया है क्योंकि इसमें थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल है। देखो डिफरेंशिएबिलिटी और कंटिन्यूटी का पार्ट पूछा गया है बच्चों। देखो यहाँ पर ये दिया हुआ denote the greatest integer function list one, जैसे फर्स्ट वाला फंक्शन है भाई, फर्स्ट वाला आप निकाल सकते हो, modulus x minus one plus modulus x में, ये इस तरह की जो फंक्शन होते हैं बच्चों, x minus a plus modulus x minus b, ये हमेशा कंटिन्यूअस होते हैं हर पॉइंट पर। मॉडुलस फंक्शन पड़ा होगा कंटिन्यूअस है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा भाई, it is continuous everywhere, second से कनेक्ट हो जाएगा, ये किससे कनेक्ट हो जाएगा, सेकंड से। सेकंड पूछा x माइनस मॉडुलस एक्स, चूंकि मॉडुलस एक्स इसके अंदर आ चुका है तो this is not the differentiable, तो this is not the differentiable, that means ये जो फर्स्ट से कनेक्ट हो जाएगा, because यहाँ लिखा हो it is differentiable everywhere except x equal zero पर नहीं होता, because ये मॉड एक्स जीरो पर डिफरेंशिएबल नहीं होता। ओके, फिर x माइनस ग्रेटेस्ट इंटीजर, बेटा ये क्या हो गया, फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन लिख सकते हैं इसको, और फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन भाई it is not differentiable, one पर थोड़ी डिफरेंशिएबल होता है फ्रैक्शन, ग्राफ देखा होगा आपको इस तरह से चलता है, ठीक है। और x mod x, x mod x अपने आप में is differentiable at x equal one, क्योंकि x mod x क्या होता है, पॉजिटिव वैल्यू पर डिफरेंशिएबल है ऑलरेडी, ठीक है, बात समझ में है ना, वैल्यू सेम देगा तो डिफरेंशिएबल एट एक्स इक्वल, तो इसका थर्ड ऑप्शन मैच हो रहा है भाई, थर्ड ऑप्शन मैच हो रहा है। ओके, तो ये थोड़ा कॉन्सेप्ट सवाल था। और इसे भी आप छोड़ सकते थे, छोटे कैटेगरी में रख सकते थे यदि नहीं आता है तो। जिन बच्चों को आता है उनको तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है। नेक्स्ट मूव 22, भाई 22 की बात करें, 22 में मैच द कॉलम वाला है और ये आ, देखो IF पूछा गया है, डिफरेंशियल इक्वेशंस पढ़ा हुआ था और उसमें IF integrating factor हम कैसे निकालते हैं। तो बच्चों आप यहां से देखो, इसमें डायरेक्ट फॉर्म नहीं दी हुई है, इसमें क्या थोड़ा सा मैच करके क्या दिया, आपको चेंज करना था जनरल फॉर्म में स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना था। ओके, तो इजीली कन्वर्ट कर सकते हो यार। जैसे एक का बता देता हूं, x dy इसको उधर ले जाओ, y plus two x square d x हो गया जी, तो dy by D x निकाल लो। क्या ऐसे लिख सकते हैं जी गुरु? देखो dx को इधर भेजो, x को नीचे भेजेंगे तो y by x और x x cut गया है, तो दिस वन, तो यहां से क्या हो गया है, देखो इसको इधर लेकर आ जाएंगे तो ये क्या हो गया, dy by d x minus y by x equal to x. तो बेटा यहाँ पर p का वैल्यू हम कंपेयर करें तो माइनस वन बाई एक्स आया है और यहीं से IF पता लगेगा। तो इसका IF हम निकालेंगे तो IF आप निकाल सकते हो e to the power minus one by x d x, और ये e की पावर एल एन एक्स हो गया है, ये माइनस उधर जाएगा तो वन बाई एक्स मिल गया। तो इसका मतलब इसका I F one by x आ रहा है, तो वन बाई एक्स आ रहा है, तो यहाँ देखो यार, ओके ये तो फर्स्ट से मैच हो गया one by x, okay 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मतलब मुझे आ, आ, तो आंसर देखो यार ए फर्स्ट और सेकंड हो सकता है, इस तरह से तो कंपेयर करो, क्योंकि थर्ड और फोर्थ तो हट गए दोनों से, इस गेम से आउट हो गए, तो फर्स्ट और सेकंड में हो सकता है। तो इसका मतलब मुझे बी भी चेक करना पड़ेगा, और बी बेटा क्या दिया, इसको भी कन्वर्ट कर ले x d y, okay d x को इधर भेजें तो डी एक्स ये टू एक्स हो गया, थ्री वाई बाई एक्स हो गया जी, और ये d y by d x हो गया और टू एक्स। इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में ही कन्वर्ट करके आपको इजीली पता लगेगा। और यहाँ से पी का वैल्यू क्या आ गया, थ्री बाई एक्स आया नहीं है, और इसमें भी इसी फॉर्मूले से निकालोगे तो ये थ्री बाई एक्स हो गया डी एक्स है ना, पी का वैल्यू, तो तीन तो बाहर आ गया जी, और ये एल एन एक्स हो गया, और ये इधर जाएगा तो एक्स क्यूब, तो एक्स क्यूब आ रहा है, एक्स क्यूब, अच्छा एक्स क्यूब, तो बी फोर्थ से हो रहा है, अच्छा हो गया, इसका ऑप्शन टू करेक्ट हो गया। बाकी का निकालने की जरूरत नहीं है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं जब क्लास में पढ़ा था तो इस तरह की टेक्निक्स आपको अपनानी थी भाई, है ना, सभी चेक करने की जरूरत नहीं होती, दो चेक किया अपना आंसर मुझे पकड़ में आ गया, ठीक है। तो 22 वैसे आसान सवाल था, यदि आया आपने लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ा हुआ है। <clears throat> भाई 23 की बात करें, 23 एनसीईआरटी बेस्ड है, बड़ा आसान सवाल है, इसको देखते हो रहा होगा आपको। भाई यहाँ पर देखो ना यार, नेचुरल से नेचुरल डिफाइंड है, और बच्चों तो ये जो ये दिया हुआ है function n minus one when n is one, n plus one और दिया हुआ है, तो आप दोनों वैल्यू के लिए चेक कर लो, दोनों वैल्यू चेक करो, डेफिनेटली क्या इंजेक्टिव है। इंजेक्टिव का मतलब क्या है, वन वन है, क्या है वन वन, ये कौन सा फंक्शन है बच्चों, वन वन है। साथ के साथ क्या है, सर्जेक्टिव भी चेक करोगे, ये भी क्या होगा, सर्जेक्टिव होगा। ओके अच्छा, क्या ये इन्वर्टिबल भी है क्या? लास्ट वाला ऑप्शन देखो, इन्वर्टिबल। अब बेटा जो इंजेक्टिव होता है, जो सर्जेक्टिव होता है, that means उसे हम कौन सा फंक्शन बोलते हैं? बाइजेक्टिव, मतलब वो दोनों कैटेगरी का। तो बाइजेक्टिव हो गया तो बाइजेक्टिव क्या होते हैं? इनवर्स फंक्शन होते हैं। तो फोर्थ आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ओके, फोर्थ इसका आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट मूव कर रहे हैं आगे भाई। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर देखो, ये इंटीग्रल चैप्टर से पूछा गया है, थोड़ा सा घुमाकर पूछा गया है, हो सकता है कि बच्चों को टाइम लगाओ, लेकिन आप चेंज करके बना सकते थे। वन माइनस कोट एक्स दिया हुआ है तो इनको साइन कोस में चेंज कर लो, तो साइन कोस में चेंज करेंगे जीरो से पाई बाई टू, तो बेटा ये क्या हो गया? कोस, यानी cos by sine, okay cos by sine, तो ये sine x minus cos x बनेगा। दिमाग लगाते जाओ साथ के साथ। Cos x one upon sine, तो वन अपॉन साइन और साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, और ये क्या हो गया? वन अपॉन <clears throat> कोस से रखना इसको। अच्छा कोस है या कोट है, या गड़बड़ दिया हुआ क्या, क्या कौन सा क्वेश्चन है? Twenty four, twenty four, twenty four, एक बार let me check what's given, cos है क्या? कोस एक्स, ओके। तो ये हो गया वन बाई साइन एक्स <clears throat> और ये हो गया है कोस एक्स, है ना, डी एक्स, राइट, यही होगा। और बच्चों यहाँ पर कोट एक्स को क्या लिखा है? कोस, तो नीचे क्या आ जाएगा? कोस बाय साइन। इसका एलसीएम ले लो, साइन से साइन कैंसिल कर दो क्योंकि इसके नीचे साइन एक्स है, यूं लिख लो, तो साइन से साइन कट जाएगा, तो फाइनली क्या आ गया? Sine x cos x one plus sine x cos x. क्या ऐसे लिख सकता हूं? जीरो से पाई बाई टू, ओके। अब ये सवाल किया हुआ है, थोड़ा सा एक स्टेप पर यहां पर जाकर आपको पता लग जाएगा। जीरो से pi by two property use करेंगे तो बच्चों ये तो फर्स्ट इक्वेशन हो गई। अब जीरो से pi by two a minus x वाली प्रॉपर्टी यूज करो, क्या रखते हैं? ए माइनस एक्स, है ना, तो यहां पर रखोगे तो ये दूसरा वाला, तो साइन कोस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये साइन में कन्वर्ट हो जाएगा, ये नीचे तो सेम रहेंगे भाई, साइन और कोस है ना, वो कन्वर्ट होगा, तो ये दूसरा इक्वेशन हो गया, ये आई हो गया। क्या दोनों को ऐड कर सकते हो? बिल्कुल, दोनों को ऐड करेंगे तो टू आई बनेगा, और ऐड करेंगे तो देखो साइन से साइन कट गया और कोस से कोस कट गया, ऊपर वाला न्यूमरेटर, नीचे कुछ भी आए, ऊपर नीचे कुछ भी आए, इसका final answer zero, first option इसका राइट हो जाएगा। ओके, <clears throat> सवाल नंबर पच्चीस की बात करें, पच्चीस, if the random variable x has the following value, तो बच्चों आसान से निकाल सकते हो, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन से पूछा गया है, इसमें के का वैल्यू पूछा है तो सबको ऐड कर दे, सबको ऐड कर दे, तो k plus two k plus three k plus zero equal one होता है जी। तो कितना हुआ? तीन के छः के हो गया है, ये वन आ गया है, के बराबर वन बाई सिक्स, के बराबर वन बाई सिक्स है तो बच्चों ये देखो के का वैल्यू पूछा है तो के फोर से कनेक्ट हो गया, मतलब ए फोर से कितना आंसर है ऐसे?
अरे हो गया सवाल यार, हो गया भाई, देखो पकड़ में आ गया है। देखो यार सेकंड ऑप्शन करेक्ट है इसका यार, बिकॉज देखो बस चेक, बस कैलकुलेशन बचानी है, यही तो बचानी है ना, इन सवालों में आपको टाइम बचाना था, ठीक है। ये हो गया, आगे कैलकुलेशन नहीं करनी क्योंकि ए फोर से हो गया, कोई से करेक्ट नहीं हो रहा, तो सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलते हैं भाई, आगे चलते हैं, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स, ओके। देखो प्रॉपर्टी देखो, है ना, प्रॉपर्टी देखो इसकी, क्या ये आसान है या नहीं, क्या ये सवाल आसान है कि नहीं, है कि नहीं आसान? बिल्कुल है भाई। हाँ, for square matrix this one दिया, प्रॉपर्टी तो पूछी है आपसे, क्या पूछ लिया प्रॉपर्टी, क्या ये सही है? बिल्कुल ये प्रॉपर्टी सही होती है यहाँ पर, है ना। ओके, ये तो गलत है भाई, ये तो रॉन्ग है, ये होता ही नहीं। क्या ये सही है? अच्छा सही नहीं है, यहाँ पर आई आना चाहिए था, क्या आना चाहिए? आई आना चाहिए, तब जाकर सही होता। ये सही है, तो ए ओ डी ओ नहीं, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, सेकंड ऑप्शन, क्योंकि सी नहीं हो सकता बेटा, यहाँ पर आई आना चाहिए। ओके, नेक्स्ट वाला, बट अरे आसान बता सकते हो यार, ये क्या है भाई, एक यूनिट मैट्रिक्स, स्केलर मैट्रिक्स है, बिल्कुल है, बिल्कुल है, डायगोनल बिल्कुल है, बिल्कुल है, इसकी सिमेट्रिक नहीं है, इसकी सिमेट्रिक, सिमेट्रिक जरूर है, तो यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ो, है ना, इन सवालों में ज्यादा टाइम नहीं लगाना, आंख बंद करके आंसर करना, ठीक है। ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट देखो बच्चों, अरे ट्वेंटी एट यार, यार थोड़ा सा ध्यान दो, ट्वेंटी एट में क्या पूछा है? अरे यहाँ एक डायग्राम, मैंने बोला था डायग्राम जरूर पूछा जाएगा, उसमें कोई एरिया दे दिएगा, कोई एरिया पूछ के उसका एरिया का <clears throat> वैल्यू पूछी जा सकती है। तो feasible region presented by this one, कुछ नहीं भाई, आप जिससे सोल्व करके देखना, यहाँ पर दिया हुआ है ऑलरेडी, तो आपको कॉमन रीजन कौन सा नजर आ रहा है, बस आपको क्या करना था भाई, ये ट्रू कर रहा है नहीं कर रहा, ये ट्रू कर रहा नहीं कर रहा, ट्रू कर रहा नहीं कर रहा, भाई यहाँ पर कॉमन रीजन सी है, तो इसका आंसर क्या हो गया, थर्ड हो गया, रीजन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, रीजन सी इसका करेक्ट आंसर होगा भाई। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन की बात करें जो एरिया अंदर, ओके ओके ओके, ये भी आसान ही था भाई। ये देखो एक पैराबोला दिया हुआ है, तो इसका ये हो गया, ये ग्राफ ऐसे बनेगा बच्चों, ओके, ये लाइन y बराबर क्या है, फोर है, ये पूरा एरिया पूछा है फर्स्ट और सेकंड में, ठीक है, फर्स्ट में नहीं पूछा ना, हाँ पूरे में पूछा है, ये ध्यान रखना। टू से मल्टीप्लाई कर देंगे y, अच्छा अच्छा एक्स डी वाई लिखेंगे इसमें, एक्स डी वाई, ये ध्यान दो क्या लिखेंगे, एक्स डी वाई लिखेंगे, y के रेस्पेक्ट में कर देते हैं, ओके। तो ये हो गया जी भाई, और जीरो से ये चार, जीरो से चार लिमिट लगा दो, एक्स का वैल्यू यहाँ से पता कर लो, एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, अंडर रूट, अच्छा अंडर रूट वाई, और नीचे फोर बैठेगा तो टू हो जाएगा और डी वाई हो जाएगा। हो गया सवाल, टू को बाहर ले लो, वन हो गया, रूट वाई यानी कि ये थ्री बाई टू हो जाएगा इसका इंटीग्रल, और बेटा इसका भी थ्री बाई टू नीचे लिख दोगे और जीरो से चार कर दोगे, है ना, सोल्व कर लोगे, टू बाई थ्री तो बाहर ले लो, नीचे वाला ऊपर हो जाएगा, और फोर की power three by two minus zero की पावर जीरो हो, तो इसे सोल्व करोगे यहाँ से फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सिक्सटीन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है, आसान सवाल था।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो थर्टी है, थर्टी जो इंटीग्रल से पूछा गया बच्चों, ये डायरेक्ट इस रिजल्ट पर, स्टैंडर्ड रिजल्ट्स पर, स्टैंडर्ड रिजल्ट्स ऑलरेडी बताया हुआ है। क्या आपने ये पढ़ा हुआ था रिजल्ट? ये मैंने क्लास के दौरान भी आपको बताया। इसका इंटीग्रल्स क्या होता है, e की power x f of x. Same यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करना है, अलग अलग कर लो यार, ई की पावर एक्स नजर आ गया होगा आपको, और इसको साथ करूंगा तो ये टू से टू और x, okay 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 root x. क्या ऐसे लिखा जा सकता है इसी फंक्शन को? इस फंक्शन को ऐसे लिख सकते हैं बच्चों, ओके, ई की power x root x plus one by two root under root x. तो ये प्रॉपर्टीज ऑफ रूट एक्स का डेरिवेटिव ये होता है one by two root x, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ई की power x root x plus c हो जाएगा। ऐसा ऑप्शन है, यस फोर्थ वाला ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़े, आसान था, आसान था, ओके। <coughs> नेक्स्ट थर्टी वन, थर्टी वन में पहुंच गए हैं भैया। ये भी आसान कैटेगरी वाला सवाल है, थर्टी वन जो कंटिन्यूटी चैप्टर से पूछा गया है, और यहाँ पर डायरेक्ट वैल्यू आप पुट करके देख सकते हैं। इसमें फंक्शन क्या दिया हुआ है, function is continuous at x equal pi, भाई एक्स इक्वल पाई पर कंटिन्यूअस है तो डायरेक्ट पुट करो, दोनों L H L R H L क्या होंगे, बराबर होंगे। पाई यहाँ रखूंगा तो के ये पाई हो गया प्लस वन, और ये किसके इक्वल होगा, कोस एक्स के, तो कोस पाई मतलब कोस पाई के बराबर हो जाएगा, और कोस पाई का वैल्यू क्या, माइनस वन, और बेटा यहाँ से के का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन को इधर ट्रांसपोज कर दूंगा तो माइनस, और यहाँ से पाई नीचे डिवाइड हो जाएगा, तो कितना हो गया भाई यहाँ पर, अच्छा अच्छा <clears throat> हमें किसका वैल्यू चाहिए भाई, किसका वैल्यू चाहिए, के का वैल्यू चाहिए, है ना। <clears throat> रुको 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 रुको, क्या गड़बड़ हो गई, बिल्कुल बिल्कुल पाई रखेंगे, कोस पाई माइनस वन हो गया। अच्छा मिस्टेक्स कर रहे हैं क्या, continuous at x equal pi value of k, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस टू बाई पाई होगा, ठीक है, टू बाई पाई होगा, ठीक है, ऑप्शन में यहाँ पर थोड़ा गलत लिखा होगा, ओके। यहीं से देखो कंटिन्यूअस दिया हुआ है तो वैल्यू बराबर है, तो पाई पुट कर देंगे, तो k pi plus one that is equal cos pi, और कॉस पाई का वैल्यू माइनस वन हो गया है, ये इधर आएगा तो माइनस टू, तो माइनस टू बाई पाई होना चाहिए। यहाँ ऑप्शन में कुछ मिसप्रिंट दिया हुआ है, let me check कौन सा थर्टी वन वाला सवाल है बच्चों, है ना, हाँ ठीक है, यहाँ पर पाई बाई टू नहीं है, यहाँ पर माइनस टू बाई पाई है, और यहाँ पर टू बाई पाई है ओरिजिनल पेपर में, ठीक है। तो यहाँ पर कन्वर्ट कर ले भाई, फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जिसकी बात कर रहे थे, ओके, ये प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ। नेक्स्ट मूव करें बच्चों भाई यहाँ थर्टी टू की तरफ, ठीक है, थर्टी टू जो मैट्रिक्स वाले से, मैट्रिक्स से बार बार बात कर रहा हूँ कि इजी सवाल पूछे गए थे मैट्रिक्स वाले से, आराम से थोड़ा सा कैलकुलेटिव पार्ट है। मल्टीप्लाई करना था आपको और कुछ नहीं, क्या करना था, मल्टीप्लीकेशंस। यहाँ पी दिया हुआ है, पी, अच्छा मल्टीप्लाई पी क्यू, तो पी क्यू डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो ना, क्या दिक्कत है भाई, है ना, आपको पता है भाई, इस तरह से पी लिख दो, माइनस वन टू वन, थ्री क्रॉस थ्री में आने वाला है, ये माइनस टू हो जाएगा जी, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, प्लस का फोर हो गया, ये माइनस का वन हो गया, ये चार हो गया जी, ये माइनस का आठ हो गया जी, और ये दो हो गया जी, ये टू हो गया, माइनस का फोर वन हो गया। अब इसका ट्रांसपोज पूछा है, भूल मत जाना भाई, भूल मत जाना। तो इसका transpose minus two four minus one four minus eight two हो गया जी, टू माइनस फोर वन हो गया। ऐसा ऑप्शन कहाँ पर बच्चों, two four minus second option इसका करेक्ट है, बिल्कुल आप करेक्ट कर सकते हो। ट्रांसपोज करना नहीं भूलना, कई बच्चों ने ट्रांसपोज नहीं किया होगा और सेम एज it is वही आंसर लिख दिया होगा तो उनका गलत हो जाएगा भाई। थर्टी टू हो चुका है और थर्टी टू के आगे बढ़ रहे हैं हम। अपने आंसर्स भाई आप मैच करते जाइएगा, ठीक है, कौन सा सही हो रहा है कौन सा गलत हो रहा है। ओके, नेक्स्ट जो पूछा है, ये क्या है, यहाँ डिटरमिनेंट्स दिया हुआ है, डेल्टा दिया हुआ है और उसकी वैल्यूज पता करनी। ऑप्शंस को रीड आउट करो, डेल्टा मतलब इसकी वैल्यू निकालनी होगी, minimum value this one value, ठीक है। तो भाई इसको चेक कर लेते हैं, इसकी वैल्यू निकाल सकते हो, इसको सोल्व ही तो करना था डेल्टा यार, तो आसानी से वैल्यू निकाल सकते हो। वन ये हटा दो यहाँ से, तो वन ये हटाया, ठीक है, one plus cos square x आपको मिलेगा माइनस कोस एक्स, ठीक है, ये हटा दिया इसको, तो ये माइनस का कोस एक्स हो गया जी और प्लस कोस एक्स हो जाएगा, जीरो हो गया ये, और प्लस का वन, और यहाँ से वैल्यू आप पता करोगे तो cos square x plus one आ गया। अब बच्चों ये तो जीरो हो गया बीच वाला, तो ये one plus cos square one plus cos square, तो two plus two cos square आपको नजर आ गया होगा, क्योंकि cos square this is delta. तो डेल्टा की वैल्यू ये तो नहीं आ रही भाई, ये साइन में दिया हुआ है, तो आप इसको टू बाहर ले लो और one plus cos square x आपको नजर आएगा और टू, और बच्चों one plus cos square x को साइन में कन्वर्ट करेंगे तो one minus sine square x होता है। तो बच्चों ये टू और ब्रैकेट में two minus sine square x नजर आया, तो ऐसा ऑप्शन दिया और बी यहाँ पर करेक्ट होगा क्योंकि हमने डेल्टा की वैल्यू कन्वर्ट कर ली। Minimum value of delta is two, maximum value of delta two. भाई मिनिमम वैल्यू यहाँ से निकालोगे तो बिल्कुल आ जाएगी, क्योंकि हमारे पास जो फंक्शन बना हुआ है तो ये जीरो रख दो, ये चार हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर यदि वन रख दो तो टू माइनस टू आ जाएगा। तो बिल्कुल भाई सी और डी यहाँ पर करेक्ट है, यानी फोर्थ ऑप्शन बी, सी और डी यहाँ करेक्ट होगा, राइट होगा अकॉर्डिंग टू this statement. तो यहाँ पर फोर्थ आंसर करेक्ट होगा। नेक्स्ट मैं आगे बढ़ रहा हूँ, थर्टी फोर, थर्टी फोर देखो, sine x plus half cos two x in between zero to pi by two, zero से टू पाई बाई टू बात करिए, फंक्शन दिया हुआ है, तो यार डेरिवेटिव कर सकते हो, बता सकते हो इसका आंसर। आपको क्या करना है, फंक्शन का डेरिवेटिव करना है। तो साइन एक्स का क्या हुआ बच्चों, कोस एक्स हो चुका है, प्लस हाफ आ गया है, कॉस टू एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस का टू साइन टू एक्स से लिख लूं मैं डायरेक्ट, ओके, ये टू से टू कैंसिल हो गया है, तो what we have cos x minus sine two x. तो बिल्कुल यार यहाँ पर ए तो करेक्ट हो रहा है, यही तो डेरिवेटिव बोला है। The critical points of the function x equal pi by six and x equal pi by two. Critical points का मतलब क्या हुआ, डेरिवेटिव को जीरो के बराबर करना। क्या इसको जीरो के बराबर कर सकते हैं? बिल्कुल।
क्या ऐसे लिख लें जी? बिल्कुल। Cos x common आ गया बच्चों, one minus two sine x नजर आएगा, बिल्कुल जीरो। तो cos x equal zero आया है और यहाँ वहां से sin x का वैल्यू पता कर लो तो हाफ आ गया है। तो cos x equal zero मतलब पाई बाई टू, तो x equal pi by two आ रहा होगा और हाफ तो x equal मतलब तीस डिग्री पाई बाई सिक्स, बिल्कुल दोनों है। बी भी करेक्ट है। The minimum value of function is two, maximum value of function two. भाई यहाँ पर क्या बोला है, बी भी करेक्ट हो गया, तो A B, A B right है, ए बी राइट है ना, और D the maximum value A B. अच्छा इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू निकालो डी करेक्ट होगा, तो इसका यहाँ फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालनी है, वैल्यू पुट कर लो, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव करके चेक कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप जो क्रिटिकल पॉइंट्स दिए हुए जीरो पाई बाई टू और पाई बाई सिक्स जो आया इसको इस फंक्शन के अंदर पुट कर लो, आपको पता लग जाएगा, क्योंकि ये एब्सोल्यूट मैक्सिमा मैक्सिमम बेस्ड है, उसको यूज करके निकाल सकते हो। ओके, नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन था, the direction cosine of the line which is perpendicular. भाई ये डायरेक्शन जो कोसाइन है जो परपेंडिकुलर है जी किसके, which is perpendicular to lines direction ratio one minus two minus two zero two one R. तो भाई जो परपेंडिकुलर तो यहाँ पर लेट एल एम और एन, अभी डायरेक्शन रेशियो के परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर मतलब यहाँ से देखो वन इंटू एल लिख लो फर्स्ट वाले के, और बेटा यहाँ से आ जाएगा टू एम, ओके, और यहाँ से हो जाएगा टू एन बराबर जीरो मिल रहा होगा, ठीक है। इसी तरह से डायरेक्शन रेशियो ये कोसाइन इसके परपेंडिकुलर है तो ये जीरो इंटू एल लिख लो, ठीक है, प्लस टू एम लिख लो, और यहाँ से कितना आ जाएगा प्लस एन इक्वल जीरो। तो दो इक्वेशंस मिल गए एक तरह से यार। क्या इनको सोल्व कर सकते हो, क्या इनको सोल्व कर सकते हो, कैसे एल एम एन का वैल्यू पता कर लोगे, वही तो पूछा है डायरेक्शन कोसाइन। तो एल एम और एन क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप पता कर लोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप पता कर लोगे कितना आ रहा है भाई यहाँ पर। यहाँ पर मैं बता देता हूँ जो आंसर मिला हुआ है इसका। ओके, इन दोनों को सोल्व करना था, इन दोनों को सोल्व करोगे तो बच्चों यहाँ पर टू आ जाएगा और यहाँ पर माइनस वन आ जाएगा, यहाँ टू आ जाएगा। तो टू माइनस वन और टू इसका यहाँ पर आप निकाल लोगे डायरेक्शन टू माइनस वन हुआ और इसके <clears throat> टू माइनस वन टू आया तो इसके डिवाइड कर दोगे क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड कितना हो, ये डायरेक्शन रेशियो है, तो डायरेक्शन अपन एल एम एन निकालना है, तो आप क्या निकाल लोगे टू बाई टू का स्क्वायर ये नौ हो जाएगा, तो अंडर रूट ये थ्री हो जाएगा, ठीक है, minus one by three, two by three, first option इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट मूव करें छत्तीस पर भाई, छत्तीस वाला सवाल देखिए, लेट्स फिर से वही प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन पूछा गया। ओके, यहां से c का वैल्यू पूछा है तो c का वैल्यू देखो क्या क्या हो जाएगा, x बराबर जीरो प्लस c। अच्छा ये वन पर और टू पर दिया हुआ बच्चों, तो एक बार x की जगह वन रख देंगे c आ जाएगा, एक बार टू सी आ जाएगा, ठीक है। ये थ्री और फोर पर दिया हुआ है तो अच्छा यहाँ थ्री रखूंगा x की जगह फाइव माइनस थ्री टू, तो टू सी आ जाएगा, टू सी ओके। फोर रखूंगा फाइव सी आ जाएगा ओके, और वन आ जाएगा। तो बच्चों कितना हुआ, टू सी फोर सी और फाइव और ये सिक्स सी है ना। ये कितना जीरो पॉइंट नाइन और जीरो पॉइंट नाइन बाई सिक्स कर दीजिए तो जीरो पॉइंट वन फाइव क्या होता है, जीरो पॉइंट वन फाइव। तो सी का वैल्यू जीरो पॉइंट वन फाइव मतलब सी किससे कनेक्ट हुआ, फोर्थ से कनेक्ट हुआ। तो ऐसा ऑप्शन है क्या सी फोर्थ से कनेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल, या सेकंड ऑप्शन। फिर इसमें आगे सोल्व नहीं करना, ऐसे सवाल दो सवाल निकल गए ना भैया, ये हो गया, बड़ा आसान सवाल था। यहाँ पर सेकंड हो जाएगा फोर्थ से, बाकी में फोर्थ नहीं दिया इसलिए मैं चेक नहीं करूंगा, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो गया, बाकी का आंसर अपना आप सही होगा। ओके आगे चलो भैया, सैंतीस सैंतीस भाई एनसीईआरटी बेस वाला सवाल है। इस तरह का सवाल क्लास में किया हुआ है भाई, है ना, ये किया हुआ है क्लास में, मतलब टेस्ट पेपर पे भी आया हुआ है अपने, आराम से कर सकते हो यार। इसका आंसर क्या मिल जाएगा, फोर्थ मिल जाएगा बच्चों। आपको क्या करना है, इसका एक साइन डायरेक्ट क्या करना है, इस तरह से लिखो, डायरेक्ट डेरिवेटिव करो एक्स के रेस्पेक्ट में। ये एक्स, ये क्या हो गया, कॉस ए प्लस वाई, और वाई का क्या हो जाएगा, इसके अंदर चलेंगे dy by d x plus sine A plus Y को छोड़ दीजिए, एक्स का कितना वन हो गया। काम क्या करना है यार, dy by D x यहाँ है, dy by D x, इसको इधर ट्रांसपोज करो, वहां से कॉमन निकालो, उसको भेटो। फिर एक्स का वैल्यू यहाँ पर जरूरत पड़ेगी बेटा, एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, sine y by sine A plus Y, आपको नीड पड़ेगी इसमें क्योंकि चारों ऑप्शन में एक्स नहीं आ रहा, तो उसको एक्स को एलिमिनेट करना पड़ेगा। एक्स को एलिमिनेट कर दोगे तो आंसर आपको फोर्थ मिल जाएगा, तो फोर्थ आंसर इसका करेक्ट है बिल्कुल। The unit vector perpendicular to, to each of the vectors a vector plus b vector और a minus b बच्चों, और a दिया हुआ है b दिया हुआ है, तो आंसर निकाल सकते हो। पहले तो आपको क्या करना था, a plus b निकालना था, दोनों को ऐड कर डालो, तो कितना हो गया टू आई कैप, टू और, और थ्री जे कैप हो गया जी, थ्री और ये फोर के कैप हो गया। A माइनस बी वेक्टर भी निकालना था, a में से b माइनस कर दो, ये कट गया, ठीक है, जीरो आई कैप हो गया, ओके, जे माइनस तो माइनस का जे हो जाएगा, उसमें से माइनस करना तो माइनस का टू कैप हो जाए। इनके यूनिट निकालना था, यूनिट परपेंडिकुलर वेक्टर, तो इसका मतलब इनका क्रॉस प्रोडक्ट, तो क्रॉस प्रोडक्ट मतलब डिटरमिनेंट सोल्व करना है आपको, आई जे और के कर दो, तो यहाँ से कितना जाएगा two three four zero minus one minus two. Okay, जब इसे सोल्व करोगे तो you will get here this is the thirty eight questions, और आपको ये जो मिलेगा यहाँ से जब सोल्व कर लोगे तो आपको मिल जाएगा भाई माइनस टू आई के प्लस का four J K minus two K के, ये चीज मिल जाएगी। ये क्या है, ठीक। अब यूनिट निकालना है तो इसका यूनिट वेक्टर निकाल सकते हो। यूनिट वेक्टर के लिए कुछ नहीं भाई, ये ऊपर रखो और नीचे क्या इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करोगे, चार और सोलह, सोलह और चार बीस हो गया, चार चौबीस हो गया है। इसको वापस से आप सोल्व कर लेना बेटा, इसके फैक्टर क्या लिख लोगे आगे भाई, इसको क्या लिख सकते हैं, चार इंटू छह लिख लेंगे तो टू अंडर रूट सिक्स में आ जाएगा नीचे, है ना। तो टू से टू कैंसिल मैच कर लो, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो रहा है यार जब आप करोगे तो इसको, है ना, इस तरह से हो जाएगा, आसान है। Next question number thirty nine, distance between, अरे ये फॉर्मूला बेस्ड है भाई, formula based, distance between the lines, both lines are parallel, है ना, दोनों लाइंस क्या है बच्चों, पैरेलल लाइन। ध्यान दो, पैरेलल लाइंस का फॉर्मूला क्या होता है बता देता हूं भाई, डिस्टेंस निकालने का, दियर मैग्नीट्यूड किसका, बी का, ये फॉर्मूला है पैरेलल लाइंस का, ना कि स्क्यू लाइंस का। तो आप आसानी से कर सकते हो इसको भाई, हैंडल कर लोगे भाई, बना लोगे। तो यहाँ पर आप जब निकालोगे तो देखो हमें इसकी जरूरत पड़ेगी, ये इंपॉर्टेंट चीज है, A two minus A one, ये ए टू माइनस ए वन है, ठीक है, ए टू माइनस। तो बच्चों बी क्रॉस और A two minus A one आप चेक करोगे तो एक डिटरमिनेंट सोल्व कर लो, डिटरमिनेंट सोल्व करना है ना, तो डिटरमिनेंट जब सोल्व करोगे आई और जे के लिख लोगे, A two minus A one भैया ये ए वन है, ये ए टू है, ठीक है, और यहाँ से बी तो सेम हो जाएगा, से बी ये हो जाएगा टू थ्री और सिक्स, उसमें टू कॉमन लेंगे तो पैरेलल वाला है। तो अच्छा यहाँ से हम आइडिया लगा के भाई टू थ्री सिक्स और टू जीरो सिक्स माइनस टू इसका मिल रहा होगा, और जब इससे सोल्व करोगे तो you will get here minus six I K plus sixteen J K आ जाएगा और माइनस का सिक्स के के आपको मिलेगा, ठीक है। और इसे जब आ, इसका मैग्नीट्यूड यह मिल गया, इसका मैग्नीट्यूड की बात हो रही है, जब इसका मैग्नीट्यूड निकालोगे तो अंडर रूट थ्री ट्वेंटी एट मिलेगा, और मैं इसका बी का, तो बी क्या है यहाँ पर आपको सेवन मिल जाएगा, फोर्टी नाइन, तो सेवन हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फॉर्मूला बेस्ड है, कैलकुलेशन करनी है, टाइम टेकिंग वाला सवाल जरूर है। यस, फोर्टी जो क्वेश्चन था भाई, यहाँ पर जो फोर्टी में पूछा है फंक्शन टू टेन इनवर्स ई की power x minus then f of x, तो बच्चों आपको यहाँ पर इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग नजर आ रहा होगा, तो इसका डेरिवेटिव कर दीजिए।
टेन इनवर्स का derivative one by one plus e की पावर टू एक्स हो जाएगा, वो होल स्क्वायर लिखेंगे तो। और ई की पावर एक्स का क्या होगा, ई की पावर एक्स होगा और इसका जीरो हो जाएगा। तो फाइनली हमारे पास जो आ, मिला है टू ई की पावर एक्स वन प्लस ई की power two x, this is the f dash x. अब ये जो फंक्शन है जी, क्या हम ये देख सकते हैं, because exponential function या e to the power x always positive होता है, तो ये whole quantity will be positive होगा सिंस ई की power x greater than zero. ये तो पॉजिटिव है ऑलरेडी, यहाँ पर ई की पावर एक्स आ रहा है, पॉजिटिव होता है, तो पूरी क्वांटिटी क्या होगी बच्चों, पॉजिटिव। अब पूरी क्वांटिटी पॉजिटिव है तो I can say this is the increasing function और स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो जाएगा। और ये जो फंक्शन होगा थर्ड फंक्शन होगा, ओड फंक्शन होगा, ये ओड फंक्शन है और इंक्रीजिंग होगा होल इंटरवल। पूरा x belongs to real number में सब में तो होगा यार, क्या दिक्कत है, e to the power x तो पूरा ही क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो अब तो माइनस इन्फिनिटी से, तो इसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। 41 की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। For the differential equation this one, okay, degree of the, थोड़ा सा ये कैलकुलेटिव वाला पार्ट है इसमें बच्चों, ये डिफरेंशियल इक्वेशन दिया हुआ है, degree of the given differential equation, degree निकाल सकते हो क्या, इसको dy by D x के फॉर्म में कन्वर्ट कर लो या फिर किस फॉर्म में, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म में। क्या ऐसे लिख सकते हैं? जी बिल्कुल लिख सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल। क्या इसको ऐसे लिख सकता हूँ, log x से log x cut गया, वन बाय एक्स, ऐसे लिखा जा सकता है। और इसको एक differential equation, linear differential equation के फॉर्म में मैं बदल लूंगा तो मुझे मिल जाएगा ये वाली फॉर्म्स और उधर वन बाई एक्स चलेगा। तो बच्चों पी का वैल्यू तो कितना हो गया, one by x log x हो गया है, और क्यू का वैल्यू कितना हो गया बच्चों, वन बाई एक्स। अब आपको पता है it is degree, क्या डिग्री कितना, बिल्कुल वन है, फर्स्ट ऑप्शन तो है, इट इज होमोजीनियस नहीं है बिल्कुल। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन यहाँ निकाल कर चेक करना पड़ेगा क्योंकि दो दो दिया हुआ है सीओडी में, सीओडी भी देखो सॉल्यूशन, ठीक है, निकाल सकते हो इसका सॉल्यूशन, because आपको आईएफ निकालना पड़ेगा, आईएफ के लिए ये दिया हुआ है, तो सॉल्यूशन के लिए y इंटू आई एफ ये फॉर्मूला लगा देना लास्ट में, q इंटू आई एफ और डी एक्स प्लस सी कर देना, सी की जगह ए लिया है यहाँ पर आर्बिट्रेरी और कुछ नहीं। इससे जब सॉल्यूशन निकालोगे तो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा ए और सी, इसका जो सॉल्यूशन आ रहा है जो हमने निकाला है सी आ रहा है, तो आप ऑप्शन मैच करोगे तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट है बच्चों। कितना है फर्स्ट ऑप्शन, ओके आगे मूव करें। क्वेश्चन नंबर 42 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 42 जो है भाई यहाँ पर 42 There are two bags. अच्छा, प्रोबेबिलिटी से थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप का सवाल है, कॉन्सेप्ट बेस्ड है। बैग वन कंटेन फोर और सिक्स ब्लैक और टू यहाँ पर कितना दिया हुआ, तो बैग फर्स्ट जो दिया हुआ है फोर वाइट बॉल है बच्चों और सिक्स क्या है ब्लैक बॉल। यहाँ पर जो है बैग टू फाइव वाइट बॉल है बच्चों और फाइव क्या है ब्लैक बॉल, ठीक है। आ, रोल यहाँ पर डाइस को रोल किया, it show a number divisible by three, a ball is drawn from bag first, else a ball is drawn from bag two, ठीक है। यदि तीन का डिविजिबल आता है तो फर्स्ट बैग से, फर्स्ट बैग और सेकंड में, और नहीं आता तो the ball drawn is not black in colour, the probability that it was not drawn from bag two. तो दो इवेंट कंसिडर कर लो भाई, यहाँ पर इवेंट वेयर डिविजिबल बाय फोर है ना, या it is show the number divisible by, और ये क्या हो गया, it show number divisible by four by three sorry, और ये इट इज नॉट, तो वाला दूसरा नंबर आ जाएगा। तो इनकी प्रोबेबिलिटी आप पता कर लोगे, P of E one two by six हो जाएगा, वन बाई थ्री आ जाएगा, पी ऑफ ई टू बाकी थ्री टू बाई थ्री आ जाएगा। ये तो बात समझ में आती, क्योंकि एक से लेकर छह तक में दो ही मल्टीपल होते हैं, तीन वाले, ओके। तो बच्चों अब एक इवेंट ऐसे मान लो कॉमन इवेंट ए जो यहाँ पर बात करेगा बॉल इज नॉट, अच्छा हम यहाँ से निकाल लें the probability that is one not drawn, अच्छा बैक सेकंड से मान लेते हैं, नॉट वाला है तो माइनस कर देंगे लास्ट में, तो the ball is drawn not, अच्छा ड्रोन, ड्रोन वाला कर लो, फ्रॉम बैक टू, ठीक है। तो आप ये बेस थ्योरम बेस्ड हो गया सवाल, तो आप निकाल लो पी ऑफ, अच्छा P of A by E one, तो इसमें ब्लैक बॉल कितनी है भाई फोर, तो फोर बाई टेन हो गया है, फोर बाई टेन मतलब यह कितना हो गया two by five, sorry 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 क्या कर दिया भाई, ब्लैक तो सिक्स है बच्चों, भाई सिक्स है, क्या कर रहे हैं, तो यहाँ थ्री बाई फाइव। दूसरे बैग में जब नहीं आया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ब्लैक फाइव बाई टेन हो जाएगा, ओके। तो फाइनली आप इसको बेस थ्योरम के अकॉर्डिंग करोगे, बेस थ्योरम लगा दोगे इसमें, बेस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या दूसरे बैग से निकालना है, दूसरे बैग क्या हो जाएगा, यहाँ पर ई टू लिख दोगे बाई ए लिख दोगे, तो फॉर्मूला हो जाएगा E two into P of A by E two divided by, यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चों, पूरा आ जाएगा वैल्यू, है ना, पूरा वैल्यू मतलब थ्योरम ऑफ टोटल प्रोबेबिलिटी। इससे सोल्व करोगे जो भी आएगा उसको माइनस करना है वन में से, उसको माइनस करना है वन में से, किसको, इसको, ठीक है। मैं थोड़ा हिंट दे देता हूँ, जो भी आएगा इसको वन में से माइनस कर लेना है, क्योंकि not the ball was it was not drawn from bag two, तो इसका आंसर जो मिलेगा सेकंड थ्री बाई एट आ जाएगा, ठीक है।
43 which of the following can not be direction ratio of stand, can not be. अच्छा अच्छा, मतलब कौन सा ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा कौन सा नहीं है, बिकॉज यहाँ पर क्या दिया हुआ है, डायरेक्शन रेशियो क्या दिया हुआ है, इसको जनरल फॉर्म में कन्वर्ट कर लो इक्वेशन को, टू वाई माइनस टू कर लेंगे तो बच्चों थ्री और जेड प्लस फोर ये माइनस वन, तो ये two minus three minus one, these are the direction ratio. और डायरेक्शन रेशियो भाई यहाँ पर दिया हुआ है तो माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो सही है, ये भी सही है, टू थ्री माइनस वन और सिक्स इसका डबल कर देंगे, ठीक है। अच्छा two minus three minus one, ये यहाँ पर थर्ड ऑप्शन देखो, ये थर्ड ऑप्शन नहीं हो सकता, टू थ्री माइनस वन ये तो माइनस थ्री है ना, ये कैसे होगा भाई, टू को भी यहाँ माइनस होना जरूरी था, तो टू थ्री माइनस वन नहीं हो सकता, बाकी तो होंगे। ये जरूर है सिक्स माइनस नाइन, क्योंकि इसका क्या दोस्त, इसको किससे मल्टीप्लाई कर रहा है, तीन से मल्टीप्लाई करके, तो बात तो रेशियो तो सेम ही होगा। ओके 44 बड़ा आसान सवाल था, 44 में आंसर कितना हो जाएगा भाई, तो ये तो ग्राफ बनाना है यार बच्चों, ग्राफ बनाना है, which of the following represent the correct feasible region, बस ये हो जाएगा थर्ड वाला। इसमें कोई ये कोई, कोई डिफिकल्ट टाइप के सवाल नहीं है, ठीक है, इस पर अपन ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करा, ये तो आंख बंद करके हो जाएंगे भाई। ये रट्टा, रट्टा मार रखा होगा इस सवाल में, इस सवाल में रट्टा मांग रहा होगा, ये तो क्या है पैरेलल एनसीईआरटी वाला बेस्ड है। जब पैरेलल वाला केस हो तो ध्यान रखो, पैरेलल वाला केस में क्या हो जाता है इक्विवेलेंस, क्योंकि ये रिफ्लेक्सिव भी होगा, सिमेट्रिक भी होगा, ट्रांजिटिव भी होगा। आगे चलें, आगे चलें भाई, 46 की बात करो, अरे यार ये तो आसान सवाल था, 53 डेज, क्योंकि टोटल डेज कितने हो गए यदि लीप ईयर में बात करें बच्चों तो लीप ईयर में 3636 डेज होते हैं और ये बढ़ जाते हैं 52 वीक्स और 2 डेज में। ओके, अब जो 53 ट्यूसडे आ रहा है वो 53 ट्यूसडे कहाँ पहुंच गया, इसके अंदर पहुंच गया, 2 डेज के अंदर। 2 डेज क्या क्या हो सकते हैं बच्चों, मंडे हो सकता है, ट्यूसडे हो सकता है, या ट्यूसडे हो सकता है, या फिर वेडनेसडे हो सकता है, वेडनेसडे हो सकता है, या थर्सडे हो सकता है, थर्सडे हो सकता है, या फ्राइडे हो सकता है, फ्राइडे हो सकता है, या सैटरडे हो सकता है, भाई सैटरडे हो सकता है, संडे हो सकता है, संडे हो सकता है तो मंडे भी हो सकता है, मंडे के बाद ट्यूसडे आ गए, 1 2 3 4 5 6 7, 7 पोजीशन बन गई। और 53 भाई ट्यूसडे, क्योंकि ट्यूसडे इसमें भी आ रहा है, इसमें आ रहा है, तो ट्यूसडे आने की प्रोबेबिलिटी ऐसे टू बाई सेवन होगा, है ना। लेकिन यहाँ क्या पूछा है, probability of not getting 53 Tuesday, तो इसको 1 में से माइनस करके फाइनल आंसर लिखना था, तो फाइव बाई सेवन होगा, और फाइव बाई सेवन यानी फोर्थ आंसर करेक्ट है। वैसे ये इलेवंथ और टेंथ लेवल का ही सवाल है, इसमें ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना, आसान सवाल था।
47 आप निकाल सकते हो भाई, angle between two direction ratio proportional this one. अरे दोनों के दिए हैं तो कॉस थीटा लगाना, फॉर्मूला लगा भाई, ये one into one into root three minus one ऐसे लिख लो, ठीक है, प्लस और वन इंटू ये क्या आ गया minus root three minus one, अच्छा अच्छा, प्लस ये माइनस टू आ गया जी, और यहाँ पर माइनस का फोर। सबको सोल्व करोगे, अंडर रूट यहाँ लगाओगे भाई, अंडर रूट यहाँ लगाओगे, फॉर्मूला पता है इसका, फॉर्मूला लगाना A one square plus B one square plus A two square plus B two square. जब सोल्व करोगे तो इसका आंसर फर्स्ट आ जाएगा पाई बाई थ्री, आपको आंसर मिल जाएगा इसमें पाई बाई थ्री मतलब सिक्सटी डिग्री यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ओके, जो नेक्स्ट वाला सवाल पूछा गया भाई, है ना, फोर्टी एट। बच्चों फोर्टी एट में क्या किया, फोर्टी एट बड़ा आसान है भाई, इन दोनों ये भी एनसीईआरटी बेस्ड डायरेक्ट दिया हुआ है, इनका प्रोडक्ट क्या हो गया, क्या मैं ऐसे लिख सकता था इससे? बिल्कुल जी सर, ओके। और ए का कितना टू टाइम्स, इसको भी यहाँ स्क्वायर करके लिखूंगा तो फोर ऐसे लिख लेंगे, ओके। और बी का वैल्यू निकालना है तो कितना हो गया थ्री, ये इससे कैंसिल हो गया, कितना नाइन टाइम्स, और ये कितना आ गया थ्री आ गया, तो थ्री है इसका आंसर, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इस पर ज्यादा नहीं करना, ओके। सेकंड लास्ट सवाल जो है बच्चों, tan inverse two by three की power minus x plus one equal दिया हुआ है cot inverse three by three की power x plus one, then which of the following is true. तो you can consider there is no real value of x, because यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट होगा, because जब सोल्व किया तो हमें पाया बेटा ये इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि आपको ये रूल तो पता था, टेन इनवर्स एक्स इक्वल क्या होता है, cot inverse one by x होता है, तो इसको कोट इनवर्स में लिख लूंगा तो कोट इनवर्स ये ऊपर हो जाएगा, तो थ्री की पावर एक्स प्लस वन और टी, क्योंकि दोनों सेम होगा तभी वैल्यू क्या होगी, इक्वल होगी, और इसको तो कुछ छेड़ा ही नहीं, इसको ऐसे लिख लो। अब कोट इनवर्स कोट इनवर्स बराबर हो गए तो डेफिनेटली ये वैल्यू किसके बराबर चल रही होगी, इसके, तो थ्री की power minus x plus one by two, cross multiply कर लो इसमें, क्रॉस मल्टीप्लाई करके पूरा पार्ट जब चेक करेंगे तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये वन आ जाएगा, और वन प्लस थ्री की पावर माइनस एक्स और थ्री की पावर एक्स प्लस वन और ये कितना सिक्स हो गया, तो इसको अपन सोल्व कर सकते हैं। अच्छा रुको रुको, मैंने क्या किया, इसको इससे वन हो गया, थ्री वन वन थ्री की पावर एक्स, अच्छा हम्म वन और टू टू हो गया, उधर ले जाओगे आप, है ना, कंडीशंस यही बनेगी भाई, मल्टीप्लाई तो यही होगा, थ्री की power minus x, okay cancel हो गया, थ्री की पावर माइनस एक्स ये लिख दिया है, वन को इससे मल्टीप्लाई किया वन, और ये टू थ्री जा, है ना, कंडीशन यही है, okay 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 okay.
अच्छा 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 भैया ये क्या हो गया, इस तरह का होगा क्या? पॉसिबल नहीं है, कोई वैल्यू पॉसिबल नहीं होगी इसके लिए। यदि लॉगरिथमिक भी लोगे तो नहीं पॉसिबल होगा, ठीक है, कोई रियल नंबर नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। This is the last question जो पूछा गया है। uh, ये क्वेश्चन इजी है बिकॉज मैट्रिक्स को क्या बोल दिया है, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है ना, सॉरी सिंगुलर मैट्रिक्स बोला है। तो बच्चों ये सिंगुलर मैट्रिक्स है बिकॉज ये, तो इसका डिटरमिनेंट्स आप निकाल लो, ठीक है, जीरो होगा तो ये two A minus twelve equal zero, तो ए का वैल्यू यहाँ से कितना पता कर लिया, सिक्स पता कर लिया। उसी तरह से डिटरमिनेंट ऑफ बी आप निकालोगे तो डिटरमिनेंट ऑफ बी भी क्या होगा, सिंगुलर है तो इसका जीरो हो जाएगा, तो ये six B minus five A equal zero, तो सिक्स बी, ए का वैल्यू कितना है भाई, सिक्स है, इसको ऐसे लिख लें, तो यहाँ से सिक्स बी और फाइव इंटू ए का वैल्यू सिक्स हो गया है, ये कैंसिल हो गया, बी का वैल्यू पाँच मिल गया है। ए और बी आ चुका है तो ये सी दिया हुआ, सी भी क्या है, सिंगुलर है, तो यहाँ से भी मल्टीप्लाई करके आप निकाल सकते हो सारी चीज। तो बेटा सी और ये हो जाएगा A plus B plus C plus okay okay minus, और यहाँ से सी प्लस वन और A plus C equal zero, okay. तो ये सारी चीजें निकालोगे ए बी सी, ए और बी का वैल्यू यहाँ पुट कर दो तो यहाँ से सी का वैल्यू आपको पता लगेगा, और सी का वैल्यू जो पता होगा लास्ट में बता दें, सी का वैल्यू आपको थ्री बाई टू आ रहा होगा, सी का वैल्यू आपको थ्री बाई टू मिल रहा होगा। तो सारी वैल्यू आपको निकाल ली थी और फाइनली क्या पूछा है, the value of ABC, यानी कि that is the product of ABC, यानी कि मल्टीप्लीकेशन। तो ए बी सी, तो this is the A, A का वैल्यू क्या है बच्चों, सिक्स है, बी का वैल्यू कितना आया था, फाइव आया था, और सी का वैल्यू थ्री बाई टू, और यहां से कैंसिल कर दो थ्री, <coughs> फोर्टी फाइव आ रहा होगा इसका, पैंतालीस मिल जाएगा। तो इसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट है, ओके। तो सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल गए होंगे डिटेल सॉल्यूशन के साथ। आप अपने आंसर अच्छी तरह मैच करो, ठीक है। जिन बच्चों का अच्छा हुआ है दैट्स गुड, अच्छी बात है। जिन्होंने लगभग ऑलमोस्ट यानी कि यानी कि हम गुड अटेम्प्ट्स की बात करें इस पेपर में जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस था, डिफिकल्टी लेवल था बच्चों के कुछ क्वेश्चंस का, कुछ क्वेश्चंस में टाइम लगा है, तो हम मानकर चलते हैं कहीं ना कहीं तीस से बत्तीस सवाल तो आपको सोल्व करने ही चाहिए थे, ठीक है। और एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो भी होगा, लेकिन इस पर कट ऑफ इसकी कम जाने वाली होगी, ओके। तो बने रहिए हमारे चैनल पर और भी सॉल्यूशंस के लिए। Thank you, thank you so much.